ओके तो हेलो बच्चों कैसे आप सभी लोग स्वागत करता हूं मैं आप सभी का फिजिक्स वाला फांडेशन के हमारे प्यारे से चैनल पर आज हम लोग हुमन आई एंड कलरफुल वर्ल्ड लेकर के आए हैं वन शॉट में यानि एक बार में एक शॉट में हम लोग हुमन आने वाला हूं जैसे कि मैंने आपको लाइव आ करके और मैंने और पुनियस ने लाइव आ करके आपको बताया था कि वह या वारियर हो या उडान रेलोडिड हो आपको पूरा कोर्स पढ़ाया जाएगा तो हां हम लोग हुमन आई से ही स्टार्ट करेंगे पावर अफ अक सभी को वेलकम सभी को नमस्ते चलो वही स्टार्ट करते हैं ठीक है ना काफी देर हो गई है टेकनिकल कुछ इशू था इसे लिए थोड़ा अपने को डिले होना पड़ा ठीक है सभी को सभी को लबजू हां विदाउड ब्रेक कराना कोशिश करेंगे वेटा विदाउड ब् चप्तर देक सारी को बहुत सारी बहुत सारी बाते हो गई करते हैं आपने बैचे सेक्षन के अंदर जाना वारियर बैच को सर्च करना है वहां पर आपने उस बैच को सब्सक्राइब कर लेना कोई पैसा नहीं लगेगा फिर आज की डेट पर आपकी पहले से वाहं पर बटन जो होगा उसका बना हुआ होगा वो बटन को आपने प्रेस करना है तो नीचे लिंक लगा होगा आज की क्लास खतम होने के बाद नोट्स का लिंक वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो ठीक है ना तो यह लास्ट थियोरी लेक्चर होने वाला है, warrior का, है ना, कोशिश करूँगा sources of energy को भी करवाने की लेकिन वैसे कट चुका उसको जूरुत नहीं है करवाने के लेकिन फिर्मियों में कोशिश करूँगा करवाने की, है ना, लेकिन उससे पहले हम लोग term 1 के हिसाब से, य तो ये खतम होने के बाद हम next time जब भी मिलेंगे तो light के MCQ session का पका पका live discussion आपके सामने आने वाला जिसमें हम सारे important previous year questions को MCQ की form में लेकर के आएंगे और मैं सब को साथ साथ solve करूँगा आपके आपने मेरे साथ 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 को solve करना है ठीक है चलो फिर बहुत देर हो गई स्टार्ट करते हैं बहुत बात है हो गई है ना स्टार्ट करते हैं आज के lecture को तो यह चप्टर नंबर 11 है यह NCRT का है ना यह हमारी फोटो है ठीक है न अच्छी है ना है यह हमारा कार्टून है बहुत बढ़िया वाला ठीक है human eye and the colorful world चप्टर नंबर 11 NCRT का उसी को हम स्टार्ट के अंदर क्या क्या चीज़ें किस तरीके से मदब conceptual पार्ट जो है ना theoretical पार्ट conceptual पार्ट वो जादा पूछा जाता है ठीक है numerical 13% में इसलिए दिये हैं क्योंकि देखो last year तो बोड हुआ नहीं उससे पिछली बार उससे और पिछले सालों के अंदर हम लोगों ने देखे हैं कि numerical की percentage बहुत कम रहती है एक आदा numerical अगर अड़ा तो अड़ा नहीं तो वो भी नहीं अड़ता ठीक है ना और fact-based question mostly जादा आते कि भाई यह myopia हो रहा है तो क्यों हो रहा है उसके पीछे का कारण बताओ तो fact-based कारण है इस वज़े से हो रहा है तो हो रहा है है ठीक है बहुत सारे बच्चे जुडगे अपने साथ जैम आकाल आग लगा रहें बच्चे बस अब चैट को रोग दो अब चैट को रोग दो अब साथ साथ नोट करने वाली वारी आ गई है नीवियंस चले जाओ यहां से कुछ नहीं करना तुमने यह टाइम पास करने आयो चले जाओ यहां से एंज़ॉए करो ठीक है ना छुट्टी है एंज़ॉए करो मसी सेशन हो गया ना पूजा मैम का ठीक है ना चलो एंजडॉए करो उसको गर भाई नीवियंस गर चलो टोपिक्स टूबी कवर्ड कॉन कॉन से टॉपिक आज कवर होने वाले हैं सारा कुछ क लेगा उसके बाद नंबर दो पर जो डिसकेशन होगा वो होगा पावर ओफ अकोमोडेशन का पावर ओफ accommodation, क्या चीज होती है देखेंगे इसको detail में कोई बात नी, उसके बाद defects की बाते होंगे, defects in human eye, ठीक है, defects in vision, जो vision में देखने में, जो defects आते हैं, वो 5 defect है, जो कि आपको पढ़ने हैं, जिसमें से 3 to NCRT में दियो हैं, 4 नीले डबे में दिया हुआ है, 5 वा वाला NTSC के अंदर पूछे जाता है, लेकिन मैं 5 वो discuss करने वाला हूँ, ठीक है न, ये एक पार्ट जो हो human eye से related है, human eye and the colorful world में, जो human eye वाला पार्ट है, वो ये है, human eye वाला जो पार्ट है, वो ये है, ठीक है, तो 1, 2, 3 हो गया, 4, 4, atmospheric reflection की बात आएगी फिर, नहीं उससे पहले dispersion की बाते करें तो dispersion आएगा, dispersion आएगा, dispersion of light, ठीक है, dispersion of light, dispersion of light, के अंदर क्या क्या पढ़ना वह आपने, हमने इसके अंदर पढ़ना है, monochromatic light को, monochromatic कौन सी light होती है करेंगे बात, कोई बात नहीं है, monochromatic light करेंगे, उसके बाद हमने पढ़ना है कि, prism के थूर to Spargen होती है, वो बोलते हैं ना वो बात है 10th में करी नहीं जाती लेकिन मैं आपसे वो बाते करूँगा पक्का ठीक है पक्का करूँगा वो बाते आपसे ओके नंबर पांच नंबर पांच में atmospheric atmospheric refraction atmospheric refraction जिसके उपर दो सवाल बनते हैं एक तो तारे टिम टिम आते क्यों हैं दूसरा advance sunrise और delayed sunset क्या होता है वो वाली बाते भी करनी है ठीक है और नंबर छे नंबर छे है scattering of light scattering of light ठीक है जो लोग इस lecture को revisit करेंगे यानि एक बार में पूरा नहीं देख पाएंगे और उनके में अगर human eye ना रहा हो तो time time already डल जाएगा चिंता नहीं करनी कोई ने कोई महान हुभाग कोई ने कोई अच्छा बच्चा जो होता है वो कर देता है है ना हाँ तो यह वाला पाट आपका डिलीट हो गया लेकिन मैं सब कुछ पढ़ाने ही वाला हूं अगर आपका मन है तो आप देख सकते हो लाइव फिर वो लाल क्यों देखता है सूरज जो है वो अलग-अलग रंका क्यों देखता है वो सारी बाते स्केटरिंग के अंदर है ठीक है ना तो यह है आपके topics जो आपने पढ़ने है ठीक है तो start करते फिर सबसे पहले हम human eye के साथ ठीक है सबसे पहले हम start करते है फिर human eye के साथ उसके parts सारी discuss करेंगे ठीक है ना parts और human eye सारे discuss करेंगे यह आगी भैया आख का डाइगराम है ना यह ओरिजनल वाला आख का थोड़ा सा original लगता हुआ का डाइगराम है ना ऐसा वाला डाइगराम आप लोगों को याद नहीं करना है चिंता नहीं करनी ऐसे वाला डाइगरा तो इसको मैं कुशिश करता हूँ, बताने के ठीक है चलो, start करते हैं, start करते हैं, देखो, जी, एक है कॉर्णिया ठीक है कॉर्णिया क्या होता है ये जो आउटर पाट है ये वाला ये जो आउटर पाट है ये वाला ठीक है इसका नाम है कॉर्णिया नंबर वन नंबर वन ये है कॉर्णिया ठीक है तो नंबर वन है कॉर्णिया नंबर दो पहले सारे पार्ट में लिग दे एक बार इसको रिस्टार्ट करना पड़ेगा, इसके फंक्शनलिटी जाए में कुछ कम चल रही है, अच्छा स्लो चल रहा है, बचो दो मिनिट का टाइम देना जरा, ठीक है, दो मिनिट का टाइम देना, कि अीक है, झाले को, झाले को पुम देना जरा, इसके हैं, वे नहे हैं, उले कि एक एder आ जरा जरा हैं, दो म livingी जा रहा है, बचिस्वां देना जरा भी जजे। का टाइम देना बचिए्चा स्लो चल आप है, जरा की griत दोस्ट Chairman Nash due, भ시면ना है दो मिनि का दो tej छो टो मिनिका है झाल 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 जि बच्चों चलो करते हैं Start ठीक है ना करते हैं Start झाल देखो यार झाल जो ये बहर वाला पर्ट है बिटा ये वाला पर्ट ठीक है ना ये वाला पर्ट जए जे आपको ये Blue Blue दिख रहा है ना जिसको मै ठोड़ा सा दात कर रहा हूं ठीक है ये नंबर वन है, ये नंबर वन है, जिसका नाम क्या रखा गया, कौर्णिया रखा गया, ठीक है ना, क्या नाम रखा गया, कौर्णिया रखा गया, नो वोइस क्या, आरी होगी वोइस तो, वोइस तो आरी होगी भाई, वोइस तो आरी होगी पक्का, ठीक है न, वोइस तो आरी यह विटाजी, number one जो कॉर्णी है, उसके बाद जो यह बीच वाला पाट है यह आपको दिखरा यह, gray gray सा जो लगा रहा है यहां पर यह धिखरा यह वाला, है न, इसके बाद जो मतलब second part आता है, न, first के बाद जो second part आएगा, उसका नाम है aquus humor, ठीक है, aquus humor, spelling देख लेना नमबर तीन पर जो है वो यहाँ आएगा बीच में इस जगाँ पर यह देगो यह यह ठीक है न यह दिखा न आपको यह और यह यहाँ पर यह ठीक है न? यह जो ब्लैक ब्लैक दिखाया मैंने आपको डाक करके यह नंबर तीन है यह नंबर तीन है ठीक है न? इस नंबर तीन का नाम है आईरिस ठीक है? बड़ा ही इंपर्टन है महत्वपूर्ड यूज होता इसका ठीक है? काफी इंपॉर्टंट यूजस इसका इरश्क्रा ठीक है और जो बीच में आपको यह यह दिख रहा है यह वाला ठीक है यहां एक हो दोल और पको दिखरा यह नंबर कारे यह नंGUर मैं प्यूपिल सबका काम ही बता हूँ आगे करके पहले नाम बतारों सबके ठीक है उसके बाद उसके बाद ये जो आपको मिडल में दिख रहा है ये लेंस है ये लेंस है और इसको पकड़ जिस मसल ने रखा है ये जो मसल जिन्हों ने पकड़ रखा इसको ठीक है ये जो मसल यह वाला मसल ठीक है, दोनों तरफ से पकड़ रखा होता है, और यह नीचे वाला भी, यह नीचे वाला भी, यह मसल, ठीक है ना, यह जो दोनों तरफ मसल हैं इसके, ठीक है, यह हो गया पांच नमबर, यह हो गया फिफ्ट, फिफ्ट कौन है, फिफ्ट है, क्रिस्टलाइन ल चटे वाला जो है उसका नाम है सिलरी मसल्स बड़ा इंपोर्टन काम है बेटा इसका ठीक अभी बताऊंगा सबका काम क्या है सिलरी मसल्स ठीक है सिलरी मसल्स ये चटे नंबर पर आते हैं उसके बाद सातवे नंबर पर ये पूरा आता ठीक है, V-I-T-R-E-O-U-S, विट्रस हुमर, ठीक है, यह नमबर साथ पे है, यह नमबर साथ पे है, ठीक है, और आठवे नमबर पर यह पीछे, यह पीछे जो स्क्रीन बन रहे हैं, यह वाली, यह और यह, यह, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, रेटीना, आठवा नमबर है यह स्क्रीन होती है बाक इद न ऑफ दा आई आई के पिछले हिस्झे में यहां पर इसका नाम है रेतिना कंग बड़ा मुख्य पाम है इसमें क्या क्या चीज़ह आपको बताया जाएगा ठीक है आठ्मा और नुमबर 9th 9th ये वाली 9 है ये नस है जिससे जारी है ठीक है ये जो 9 है ठीक है ये 9 नंबर है ये 9 नंबर है ये 9 नंबर इसको बोलते है ऑप्टिक नर्व ठीक है ये जो 9 नंबर पर आई है इसका नाम है ऑप्टिक नर्व ऑप्टिक नर्व ठीक है अच्छा एक बात और जहां ये सार सब लॉर इन यह वह सब अब सबके यूजेज अब शबके फंक्शन की बारी आई तो थे अब सब के फंक्शन की बारी आई तो कोर्नियात का function देखो भई सबसे बाहर है ना वो सबसे बाहर है ना हाँ blind बिल्कुल सही है ना सबसे बाहर है ना वो तो जो सबसे बाहर होगा वो कहीं सारे काम करेगा इसका main काम इसका main काम refract करना होता है वैसे मैं आपको बताऊं है ना एक protective layer की तरह तो ये act करता ही यह बाहर से आने वाली डस्ट यह बाहर से आने वाला बैक्टीरिया कोई और एलियने टीड आइटम को रोकने का काम तो यह करता ही है कॉर्णिया ठीक है न लेकिन यह मुख्य काम क्या करता है में काम क्या करता है कि यह रिफ्रक्शन कर देता है लाइट की most of the light incident on the eye is getting refracted by is getting converged by this cornea बाहर का जो पाट है तो इसका main काम क्या है most most of the refraction जो है वो यही करता है ठीक है most refraction जो है वो यही करता है lens भी करता है lens का तो काम है रिफ्रक्शन करना ठीक है न लेकिन यह lens की help कर देता है पहले से ही क्योंकि इसका इसका भी shape आप देखो o convex 비슷 जैसा यह जैसा convex lens ओता है ऐसी इसकी भी shape है तो convex lens का आपको nature पता इकठा करने का है can we can say god जलेंज क्या है इकठा करने का है तो यह उसका भ़ैई की तरह से काम करेगा तो यह भी का करेगा इस पर पढ़ ओकर वाजिय पना फिर जो पनेल मीं कर आ तो ज adapt Card Club नीया फिर्टे करता है अब सोच लो ना किंदे कौर्ण या यह अँदaltet तेक्ट प्रोटेक्ट्ट करता है यह प्रोटेक्ट करता है प्रोटेक्ट्ट फ्रॉप्रॉं मुस्चफ प्रॉम मुهस्राम ऑगडissippi टीके अटSonbi were भार से कोई पार्टिकल आया है जो ऑख के लिए हेल्दी नहीं है जो आख के लिए ठीक नहीं उसको प्रब्रख रोक डे गई बचकाई एकवस हुमर जो होता है वो एकवस Direction सबस्टांस होता है वाटर की कंसिस्थेंज्शनसी वाला सबस्टांस होता है water की consistency वाला इसली पिरिफ रहता है चलता रहता है यह जलता रहता है यह जलता रहत रहता है इयंट प्रेशर बैलेंस करने का काम है किसका değer कोजूमर का इतना ही जानना तीसरे producto order पर चौथ पर याउआ यह दोनों कुए की कठे काम करते हैं है ये नोगहां करते हैं ठीक है ना अइरीस और प्यूपिल जब दोनों एक साथ क Chandler काम करेंगे कैसे काम करेगे आपको समझाता हूं देखो आइरीस का क्या होता है ये जो आई इसन दो तरफ से ये फाटक का का करता है VATAC समस्ति वह इस लिए बाहर की रोशनी जैकि ना हे उसी साथ से खिड़की कम जाधा कम जाधा खोलते थो हम सब तो खिड़की को कम खोलेंगे, हम जब खिड़की को कम खोलेंगे, तो कम लाइट आएगी, ज्यादा खोलेंगे तो ज्यादा लाइट आएगी, यही काम आइरिस का है, यही काम जो है वो आइरिस का है, आइरिस का करेगा इस छेद को छोटा कर देगा, मतब आगे आ जाएगा तो छोटा होता चला जाएगा जब यह छोटा हो जागा तो light इसमें से कम गुसेगी पीछे हट जागा अगर तो दरवाजे खोल दिये दरवाजे खोल दिये तो क्या होगा भाई light अंदर जादा गुसेगी तो basically क्या करता है यह pupil के size को regulate करने का काम है यह बोलते हैं आईरिस जो है वो एड्यस करता है फूल का नाम गुपिल रखा हुआ है लेकिन उस होल को उस open ंग को बड़ा छोटा कॉन करेगा है ना तो ень के पल्ले को तो legit से उसका दरवाज़ो वाला काम है, है ना, खिड़की का जो पल्ला पेन लगा होता है, विंडो पेन बोलते हैं जिसको, ये विंडो पेन कितरे से एक्ट करते हैं, कौन, आइरिस, I hope आपको आइरिस और प्यूपिल समझ में आ गया होगा, क्या होता है, है न, आइरिस क्या करता है, किताबों में लि मसल होता है, डाक मसल होता है, ब्राउन, काला, ऐसा रंग होता है, ठीक है न, तो ये चलता है, माइंड के साब से चलेगा, ये न, कभी ज़्यादा लाइट आनी होगी, तो छोटा कर देगा प्यूपिल को, और कम लाइट आ रही होगी, तो बड़ा कर देगा प्यूपिल को जब appropriate रोश्णी है कमरे के अंदर, है ना, परियाप्त प्रकाश है कमरे के अंदर चीजों को देखने के लिए, तो अपने आप size क्या कर लेगा, छोटा कर लेगा, है ना, जब कोई death हो जाती है, बंदे की, तो उसके आखों पर torch मार के देखा जाता है, कि भाई यह जिंदा है ऊपनिंग है, वो तो ऊपनिंग क्या कर लेगी, है ना, तो ऊपनिंग बेसिकल ही यह करती है, कि कितनी light enter कर रही है आख կांक के अंदर, उसको regulate करना, है ना, तो regulate the, जही लिखेंगे यापर, है ना, Regulates the, उसके बाद बात आती एक Crystalline Lens और शिलरी मसलवी अभी ये दोनों फिर जोडी में काम करते हैं। जैसे, Irish Pupil जोडी दार हैं, जोडे में काम करते हैं, ऐसे crystalline lens और silvery muscle भी जोडे में काम करते हैं कैसे काम करेंगे भाई? अब भाई या lens तो है dead, lens तो है non living, lens को तो पता नहीं कि मेरे साथ क्या हो रहा है है ना, लेकिन muscles को पता है ना, muscles तो जीवित होते हैं, जितना भी locomotion है, जितनी भी movement है bodies की, वो कौन decide करता है, बताओ, कौन decide करता है, muscle decide करते हैं, तो silvery muscle, iris जैसा ही है है, जिस तरह से iris pupil को adjust कर रहा था, उस तरीके से silvery muscle क्या करता है, lens को adjust करता है, अब lens को adjust करने की जूरुत क्या पड़ती है, वो बात करते है, power of accommodation, जो कि इसका next topic है, जो कि इसका next topic है, डिटेल में बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे, उसमें, कि किस तरीके से silvery muscle, crystalline lens की focal length को adjust करता है क्यूं करता है वो बात वहापक करेंगे हम ठीक है ना तो sillery muscle का करता है अब यह muscle है तो कभी contract होगा कभी expand होगा muscle का काम यही होता है contraction expansion चलता रहता है यह contraction हो रही है expansion हो रही है है ना तो contraction expansion जो हो muscle की चलती रहती है तो कभी contract करेगा, कभी expand करेगा उस इसाब से lens की focal length को क्या करने लगेगा adjust करने लगेगा कभी दूर का साफ दिखाएगा, कभी पास का साफ दिखाएगा ये काम कौन करता है silvery muscle करता है, करवाता किस से lens से करवाता है, ये बात ध्यान रखना lens से करवाता है, बात ध्यान रखना करता, करवाता कोन है, silvery muscle करवाएगा किस से, lens से, ठीक है न भई तो ये क्या कर रहा है, lens क्या कर रहा है ये तो reflection कर रहा है भई, silvery muscle तो adjust कर रहा है किसको, lens को adjusts the focal length focal length है न, या फिर power of lens ठीक है जी, lens की पावर को क्या कर रहा है छोटा कम जादा कर रहा है फोकल लेंद को छोटा बड़ा कर रहा है तो उससे पावर क्या होगी कम जादा होगी तो पावर को कम जादा करने का काम किसका है सिलरी मसल का लेकिन कर किस की रहा है क्रिसलाइन लेंस की पावर को छोटा बड़ा कर रहा है तो crystal lens का main काम क्या हो गया, उसका काम तो reflection करना ही है, उसका काम तो real and inverted image बनाना ही है, याद करो light में हमने पढ़ाए, है न, कि यह जो convex lens है, यह जो flexible convex lens है, यह क्या करेगा, यह incident light को real और inverted image बना के कहां, देखे मारेगा, retina पे, कहां छपेगी में जा करके, retina पे छपेगी जा क करके में, समझे न, तो crystal lens का काम क्या हो गया, क्या काम हो गया, इसका, इसका काम हो गया, reflection करना, है न, reflection करना, reflection, और image को कैसा बनाएगा, real and inverted, है न, real and inverted, inverted image को छापेगा retina पर, ठीक है, यह इसका काम है, इस पर light पढ़ेगी, यहाँ ऐसे छापता हुआ, का बना देगा, retina पर image को बना देगा, ठीक है, तो यह थे, इसमें से important कौन कौन से पता है, यह बादना है, इनको पढ़ना चाहिए, उनको इसारे पढ़ने चाहिए, इनके function याद करने चाहिए, विट्रस वोठर की बाती है, विट्रस व्रक्र क्या भई, इस पूरी आंख के अंधर भरावा fluid है ठीक है ना अब इस इस पूरी आख के अंदर भरा हुआ क्या है fluid है ठीक है ना ओके इस पूरी आख के अंदर भरा हुआ क्या है fluid है तो विट्रस हुमर जो है वो fluid है है ना इसका काम क्या है इसका काम क्या है देखो आप यह जानते हो कि fluid जब कहीं भी रहेगा ठीक है न vict quick property हो ती 9th classroom आपने पड़ी होगी हैना कि इस भी वेसल के अंदर यह क्या करता है यह force लगाता है walls पर कहींभी अगर fluid रहेगा तो क्या करते रहेगा force लगाता रहेगा walls पर हैना हमेशा force लगाता रहेगा लगाता रहेगा तो यह जो लिक्विडिस के अंदर है ना यह क्या करता है पता है यह क्या करता है पता है यह वाल्स पर हमेशा force exert करता रहता है आई की आई की वाल्स पर हमेशा क्या करता रहेगा force को exert करता रहेगा, जिस वज़े से इसकी जो shape है, वो spherical बनी रहती है, बच्चे ने answer भी दे दिया, बढ़िया बात है ना, पढ़ लिया, अच्छी बात है, तो vitres humor का काम है, vitres humor का क्या है, कि shape of the eye को maintain करके रखना, spherical shape बना करके रखना eye की, जो goal shape होती eye की, उसको maintain करके रखने क का काम किसका है, इस fluid का है, vitres humor, एक तो ये honey जैसा होता है, ठीक है, इसकी consistency जो होती है, वो honey like होती है, ये बात important है, है ना, गाड़ा liquid होता है, ये तो पानी जैसा था, ये तो पानी जैसा था, ये honey like है, एक बात हो गई, दूसरी बात, shape maintain करके रखता eye की, shape कैसी होती है, spherical हो shape को maintain करके रखता है, ठीक है जी, ये हो गई, vitres humor की बाते है, अब करता हो, retina की बात, retina एक screen जैसा काम करती है, जिस screen पर पड़ेगी real and inverted image, ठीक है ना, जिस screen पर क्या पड़ेगी real and inverted image, तो वो screen का काम कौन करती है, retina के पास ऐसी खास बात है, तो retina के पास होते है, photo receptive cells, य जैसे gustatory receptor होते है, Jeeb में, olfactory receptor होते है, naak में, ऐसे ही photo sensitive receptors होते है, हमारी retina के अंदर, जो की क्या करते है, light को पकड़ते है, light को catch करते है, है ना, वो देखते है कौन सी wavelength की light आ रही है, उसके हिसाब से, वही, अब क्या detail बता हूँ आपको, electric field का vector जो है, वो उपर उड़ ज होता है, किसका photo energy का, यहीं, light energy का, light energy का conversion, electricity के अंदर होता है, ठीक है, इस तरीके का conversion होता है, retina के अंदर, तो retina के पास, दो तरह के cells होते हैं, ध्यान से सुन लेना, retina के अंदर, दो तरह के cells होते हैं, एक होते है, rod cell, rod की shape के, rod की shape के cells को बोलते है, rod cells, ठीक है, और फिर हो वो intensity को sense करते हैं, ठीक है? intensity को sense करते हैं, और जो cone cell होते हैं, वो color को sense करते हैं, रंगों को, आप याद कर सकते हो, और ये सिसे कौन रखा गया है ठीग है और कोण सेल कलर को सेंगर याज पता चलते हैं ठीक है और जो भी intensity, intensity का मतलब कि क्या हम dim light में पड़ पाते हैं क्या, अंधेरे में पड़ पाते हैं क्या, है ना, ऐसी जो पंची होते हैं, पक्षी होते हैं, वो शाम ढलते ही शांतो करके बैढ़ जाते हैं, बेशक्षे सूरज अभी ढली ही रहा होता है या ढल चुका होता है, हमार यहां जाता क्योंकि उनिके लिए अंदेरा है जैसी तब भी अंदेरा नहीं होता हम तो चांद की रोष्ट नहीं कि यह प्शूच्छ नहीं पास रॉड है तो आगा में अगर होगी लाइट अगर होगी रूम लाइट अगर इघ्लिप कर दो हम लोग अपना काम कर ले एंदर पढ़ा ही करते हैं वो यह काम करते становится दिके ना थो संब में आगी को दिक्कैत तो नहीं रॉड सारे से एविया抵 सिखनल को लेगा ऐसे सिगनल को लेगा है ना के सप्टिकल सेटंहाइब करेगा एक टआ कर इंपलसिस को ठीक थूम्न नियरा निरक्व व्प्रें तक लेकर के जाएगा किसको है ना तो ये काम किसका हो गया अप्टिक नव में आपको बाइंद पता दूए कि वहाँ पर सारा convergence होता है nerves का तो वहाँ पर retina अपना काम सही से कर नहीं पाती है ऐसे है ना, retina ऐसे नहीं है retina ऐसे हो जाती है हमाँ पर convergence हो जाती है तो इस जगह पर अगर light पड़ेगी तो दिखेगा नहीं लेकिन ये तना छोटा point होता है कि अपने को पता नहीं चलता अपने को पता नहीं चलता कहां अंदे रहा है कहां वो blind spot बन रहा है वो अपने को पता नहीं चलता ठीक है ना, तो ये थी भाई आपकी human eye और ये थे उसके parts और ये थे उन parts के सारे functions, ठीक है, तो human eye वाला part हम लोगों ने पूरा कर लिया है, I hope आपको इस समझ में आया, मैं side हो जाता हूं, कुछ बच्चे screenshot भी लेते हैं, है ना, वो screenshot कुछ लेना नहीं आता कुछ को, ऐसे भी है, तो अगर वो laptop से देख रहे हैं, तो print screen का button दबाएं, और paste कर दें उसको, paint प आते हैं, बच्चों के सर, screenshot कैसे ले, आप कहते हैं सर, screenshot ले लो, screenshot कैसे ले सर, तो screenshot लेने भी मैंने आपको बता दिए, कैसे screenshot लेना आपने, ठीक है, otherwise आप notes डाउनलोड कर लो, वो ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए, जब lecture खतम हो जाए तब, ठीक है, बढ़ते हैं यह दस पार्ट हो गए, इन्हें से जो मैंने मार्क करें, वो थोड़े से जाधा important है, बस, और कुछ नहीं है, ठीक है, next time जो आती है, वो आती है, power of accommodation, काफी important time हुआ करती थी, जब paper में आया करती थी, अभी भी जिनके paper में आ रही होगी, काफी जाधा important time यह होगी, पक्की बात है, power of accommodation, ठीक है, इसमें देखो मत्तब समझो आप क्या है, accommodation का मतलब होता है, accommodation का मतलब होता है, adjust करना, adjustment करना, ठीक है न, जैसे हमने कहीं घूमने जाना होता है, तो हम पहले ही phone लगा करके पूछ लेते हैं, वहाँ भी hotel के अंदर, हाँ बताओ जी धरमशाला के अंदर जहां भी हमने रुकना होता है, जो भी guest house है, जो भी lodge है, वहाँ पहले पूछ लेते हैं, हाँ वाई, तीन बंदों की accommodation हो जाएगी क्या, can three persons be accommodated, ऐसा करके पूछ लेते हैं, क्या वाई, तीन बंदों का हो जाएगा क्या, एक कमरे में, चार बंदों का हो जाएगा क्या क्य वाधी वाधी function है, पचास बंदे accommodate हो जाएगे क्या, उस room के अंदर, तो इस तरीके से पूछते है, accommodate का मतलब होता है, adjust करना, ठीक है, accommodate का मतलब होता है, adjust करना, अब किसको adjust करना, किस चीज को adjust करना, तो भई, यहाँ पर power का accommodation किया जा रहा है, power of accommodation का मतलब मैं भी बताता आपको, यहाँ पर lens की जो power होती है, उसको कम जाधा किया जाता है, कौन सा lens? आख के अंदर वाला lens, यह वाला lens नहीं, यह तो fix हो चुका है, जो मैंने चश्मा लगा रखा, यह तो fix lens है, इसको accommodate नहीं करा जा सकते, इसको तो बनना ही पड़ेगा, इसको तो फैकना ही आख वाले lens को, जो eye lens है, जो crystalline eye lens है, जो की flexible है nature में, उसको accommodate करते हैं, उसकी power को accommodate करते हैं, क्यों करते हैं, बात तो सवाल तो उठता है कभी power को accommodate क्यों कर रहे हो, क्या कारण है? accommodate करने का, तो बात को समझते हैं, बात को समझते हैं, ठीक है न, देखो ऐसा है, ऐसा है, कि इनसान चाहता है, है न, जो भी देखना है, जिसको भी देखना है, या कोई भी जीवजनतु है, वो चाहता है, कि भाई मुझे साफ साफ दिखे, मुझे जो भी देखना हो वो साफ दिखे, पास का देखना चाहूं तो पास का भी साफ दिखे, दूर का देखना चाहूं तो दूर का भी साफ दिखे, है के नहीं, तभी तो आप बोलोगा ना, हमारी आंके ठीक है, आंके ठीक होने का क्या मतलब है, आंके ठीक होने का मतलब है, पास का भी साफ दिखे, और दू है ज्यान से सम्झिन वाई चैट को रोग हो जगा अगर पास का देखना यह साहब साफ और दूर का देखना चाहते हो साफ-साफ तो अबजेक्ट के शीचर्प अब कभी यह बजेक्ट मार्थ देखनाए जो अब हिटा शालिचनगा ऒर 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u, यह lens formula है, है ना, यह lens formula है, तो यह lens formula का तुमारी आख के lens का formula नहीं है क्या, यह हमारी आख के lens का भी formula है, 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u, अब इसके अंदर u जो है वो क्या होए जा रहा है, change होए जा रहा है, u is variable, ठीक, u is variable, यह तो vary कर रहा है, vary करने का मतलब होता है, change कर कभी आप पास का देखना चाहते हो कभी आदूर का देखना चाहते हो सही बात है वैँ अच्छा वी होता है image distance है ना वी होता है image distance बेटा ये वैरी नहीं कर सकता क्यों सर क्योंकि बेटा आख की यू चेंज हो जा रहा है U change हो जा रहा है तो क्या F same रहेगा क्या fix रहेगा क्या F concentrate रहेगा नहीं F को भी क्या होना पड़ेगा F को भी change होना पड़ेगा और सोचो अब इस बात को कि अगर U को change होना है अगर U की value यहां मैं बदले जा रहा है और V को मैंने fix रखा हुआ है पक्की बात तो चेंज हो गई होगा है लाइफ हो गई होगा तो यां ऋमतर कड्म और यहां वहां कितो इस नहीं मोध करेगा तो याद करोत फॉर्म मोने लाइट में प्रपाध़ अंडल बाyज है ना यह builds की मिट्र में था और और मीट्र वाला क्या था वन राये अधा है के निैता अगर आफ ही वेदी करे जाए फूद नहीं हारी साउंड नहीं हरी हेलो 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 है ना f हो गई change अब f के change होने से power भी तो क्या होगी change होगी हा की ना power भी क्या होगी change होगी तो जब power change हो रही है वेटा जी है ना तो lens जो है वो fix नहीं है lens जो है वो flexible है lens जो है वो एक जैसी बनावट नहीं होगी उसकी बनावट क्या होती जाएगी change होती जाएगी है ना lens की बनावट जो है वो क्या होती जाएगी, चेंज होती जाएगी, तो बनावट को चेंज करेगा कौन, बनावट को चेंज करेगा कौन, भाई, लेंस की पावर चेंज होने के लिए, लेंस को मोटा पतला होना पड़ेगा, कभी लेंस फूल जाएगा, मोटा हो जाएगा, है न, और कभी लेंस पतला हो जाएगा, तो लेंस मोटा पतला दोनों होगा, ध्यान से सुनना, लेंस जो है वो मोटा और पतला दोनों होगा, और मोटा पतला दोनों होने के लिए, दोनों होने के लिए, सिलरी मसल्स जो इसको जकड़े होए हैं दोनों तरफ से, सिलरी मसल जो इस लेंस को जकड़े होए हैं दोनों तरफ से वो कभी तो होंगे कॉंट्राक्ट और कभी होंगे एक्सपैंड ठीक है ना? कभी होंगे कॉंट्राक्ट और कभी होंगे एक्सपैंड क्यों? क्योंकि पावर को चेंज करना है और power को change lens को मोटा पतला किये बिना नहीं हो सकता lens को मोटा पतला करना पड़ेगा तो मोटा पतला जवाब lens को करोगे तो power change होगी तो focal end change होगी और focal end को तो change होना ही पड़ेगा अगर आपको object को साफ साफ देखना है तो क्योंकि आपका you vary कर रहा है तो आपका FB क्या करेगा? vary करेगा बात समझ में आ गई लगता है ना? तो lens को मोटा पतला होने देने के लिए है ना? lens को मोटा पतला होने देने के लिए silvery muscles को कभी contract होना पड़ता है कभी expand होना पड़ता है बात समझ में आ गई ना? कभी contract होना पड़ता है कभी expand होना पड़ता, तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग power को adjust करते हैं, ये लोग focal length को adjust करते हैं, focal length को adjust करना पड़ेगा, तभी तो power adjust होगी, हैगे नी, तो focal length को क्या करना पड़ता है, adjust करना पड़ता है, power को adjust करने के लिए, ठीक, power को adjust करने के लिए, focal length को adjust करना पड़ता is called the power of accommodation यानी ability, आँख की ability, है ना, आँख की योग्यता, क्या करने के लिए focal length को adjust करने के लिए focal length को adjust करने के लिए ठीक है ना, इसी को कहते हैं power of accommodation, I hope power of accommodation आपको अब clear हुआ होगा ठीक है, अब मैं यहाँ पर कुछ diagram जो दे रखे हैं उससे समझाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से past का object और दूर का object, ठीक है ना, past का object और दूर का object अपने को दिखता है ठीक है, past का object और दूर का object अपने को दिखता है, यहाँ देखना ध्यान से यहाँ देखना वही ध्यान से इस lens का काम है उसको मोड देना तो मोड के कहां बनाएगा मोड के बनाएगा रेटीना पर मोड के बनाएगा कहां पर रेटीना पर है कि नी तो कभी object इतना दूर है कभी यहाँ होगा कभी यहाँ होगा कभी यहाँ होगा अगर object दूर है तो light आएगी तो light उसमें से ऐसे आएगी और ऐसे आएगी एक बात बताओ जब फैली हुई light मिलेगी अब ध्यान से सुनना बात को जब इसको फैली हुई light मिलेगी convex lens को तो इसकी हवा टाइट हो कि इसकी हवा निकल जाएगी इसको कनवर्ज करने में क्योंकि इसको पहले से डाइवर्जिंग लाइट मिलिए लेंस का काम कनवर्जिंग ही है मैं मान गया लेंस का काम लाइट को इकठा करना ही है मैं मान गया लेकिन यहां पर लाइट जो मिल रही है वो खुद ही फैली करेगा हिम्मत करके करेगा और वह कैसे हो पायेगा वो तब हो पाएगा जब इसकी पावर सब्सक्राइब नढ़ taraf सबस्क्राइक मसल्स तरीके से सवांटक्रम नेंगे लमस्त को लेगे लेंस क Cantonese क्या हो रखनी पड़ेगी क्योंकि भाई diverging light आ रही है उसको मोड़ना असान बात नहीं है समझे रहे बात को उसको भी कोशिश करके क्या करेगा रेटीना पर मोड़ने का प्रयास करेगा और रेटीना पर मोड़ करके यहां पर जो है वो इमेज बना ले जाएगा समझे ना बात को तो आई होप आपको यह बात समझ में आई कि जब पास में object होगा तो इसकी हवा टाइट क्यों होती है क्योंकि light तब diverging आ रही होती है लेकिन जब दूर object होगा तब light सीधी आ रही होगी तब कोई चिंता नहीं है तब कोई tension नहीं है तो यहां पर power जादा होने से lens हो जाता है मोटा और यहां पर power कम होने से lens रहता है पतला ठीक है यह बात clear हो गई यह बात clear हो गई ठीक है न और power के change से focal length का change आएगई पावर गटेगी तो focal length बड़ेगी तो यहां focal length बड़ी रहती है यहां focal length घटी रहती है वो तो उल्टे होता ही है वो तो देख लो आप P और F तो है इनवर्सली प्रोशन तो उसमें तो कोई tension ही नहीं ठीक है न तो आपको यह बात समझ में आई यहां object दूर है यहां पर U जादा ह यहां पर U कम है यहां पर तो U इतना ही होगा अबे lens ही तो होता distance object distance lens ही तो होता है तो U तो कम रहेगा यहां पर है ना यहां यहां यू कम रहेगा यहां पर U जादा रहेगा ठीक है ना लेकिन V तो उतना ही रहेगा ना V तो उतना ही है ना यहां से लेके यहां से लेके रट यू चेंज हो रहा है, वेरी हो रहा है, तो f चेंज होगा ही होगा, है न, f फिक्स होई नहीं सकता, अब मेरी बात आपको समझे में आई होगी, ठीक है न, अच्छा, एक बात और करने हैं मुझे आपर आपसे, कि भाईया, अगर एक healthy eye है, ठीक है, अगर एक healthy eye है, है न, तो दूर से दूर infinity तक दिख सकती है, ठीक है, infinity से आने वाली light को capture करके, वो आख की retina पर बना सकती है, अगर एक healthy eye है, तो आपको दूर दराज के तारे दिखते हैं न, तो उससे दूर क्या लोग है, भाई, बहुत दूर से आ रही है, बहुत दूर से वो light आ रही है, ठीक है, तो infinity से light आ रही है, already infinity, infinity का मतलब क्या होता है, infinity का मतलब होता है, physics के perspective में बहुत दूर, तो बहुत दूर की चीज़ों को भी क्या कर सकता है, तो इसलिए बोलते हैं, यहाँ पर एक important बात लिख रहा हूं मैं, ठीक है, इसलिए बोलते हैं, कि far point जो होता eye का, क्या बोला, far point जो होता eye का, वो होता है infinity, दूर से दूर कितना देखा जा सकता है, दूर से दूर infinity देखा जा सकता है, दूर से दूर light जो है, वो infinity से आ सकती है, ठीक है न, और past से past कितना देखा जा सकता है, इतना past देख सकता हूं क्या, ऐसे गुसा के पढ़ सकता हूं किताब को आखों मे नहीं इतना गुसा के पास से नहीं पढ़ सकता हम तो कितनी पास से पढ़ सकता भाई ये कितना रखना चाहिए ये नियर से नियर कितना रखना चाहिए है ना भाई रख तो यह भी सकते हैं रख तो यह भी सकते हैं यह भी सकते हैं यह भी सकते हैं लेकिन पास से पास कितना र तरी साफ से साफ देखने की तेकिक रह चाहें कंशी का करीब न रखो 146 दिख जाएगा रख सकते हो दिख तो एक दिन तो आएगा ना जब वो वेरंटीर हो जाएगा एक दिन तो आएगा जब मसल बोलेगा बज जाए श्री राम और नहीं हो सकता मेरे साथ और अत्याचार ना करो तो और अत्याचार ना करने देने के लिए आपको इसको पीछे रख करके ऐसे चैटिंग करनी यूट्यूब देखो लेक्चर देखो हमारे तो फार पॉंट जो हो वो इन्फिनिटी दूर से दूर इन्फिनिटी और पास से पास 25 सेंटीमीटर रखा जा सकता है इससे नस्दीक रखोगे तो गडबड हो जाएगी इससे नस्दीक होगे तो लाइफ कम होती जाएगी उनी तो मसल्स की है हैना मसल्स की कुष्टी हो जाती है पर रसलिंग हो जाएगी मसल्स के साथ विचारों के साथ हैना तो आई होप आपको पावर आफ अकॉमोडेशन वाला इससे समझ में आया क्या है एक बार फिर से सुन लो लास्ट टाइम एक सिंगल लाइन के अंदर जो concept बर नाम है उनका रख्शक्सर है ना इस बात को हम पूरा करते हैं कि भईया जब muscles दूर का और पास का दिखाने के लिए lens की focal length को adjust करते हैं जब silvery muscles है ना जब आख के जो silvery muscles होते हैं वो दूर का और पास का साफ साफ दिखाने के लिए power of the lens को adjust करते हैं की power को adjust करते हैं तो उसको power of accommodation बोलते हैं बस इतना ही है ठीक है बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं नेक्स आती है term defects defects in eye है ना अब इसको diseases ना बोलना बिमारिया नहीं है यह problems हैं जिनको correct किया जा सकता है देखो disease का cure होता है defects का correction होता है तो correction कराई जाएगी आख की है मुझे आखो की बिमारी नहीं है कोई मुझे आखो का defect है मेरे ज़िश्मा लगा रखा है वो आखो के defect के कारण से है ठीक है ना वो defect के कारण से है ओके जतिन करण बढ़िया all the best असी में ससी लाया है क्या बढ़िया ठीक है तो defects in vision समझ में आई ना बात तो यह disease नहीं है बाबू defects है ठीक है ना कोई ना कोई वजा है जिसकी वज़ा से defects आ रहा है आख के अंदर वो देखने क्या defect है सबसे पहला defect जो आता है वो आता है वरिगो मयोबिया prendeika दूसरा नाम होता है नियरसाइटवनेस मतब समझात response पहले पहले तो इसका क्या है W मैयोपिया का मतलब होता है दूर का मतलब होता है दूर का धुंदलापन फिक है तो तुम भी ऐसे गिणूर मारो ठीक है चल सुनो तो हाँ जब मैं बोलू तब लिखना जब मैं बोलू तब आप चैड़ बॉक्स का प्रयोग करो बाकी फाल्तु लोगों को फाल्तु कमेंट करने दो कोई डेंशन ने ठीक है न हाँ तो डिफेक्ट्स पढ़ रहे हैं किसका मायोपिया का यानि हम पहला पहला डिफेक्ट कर प आपस की नजर ठीक नीर सॉप नेर्साइटि नेजर ठीक होना भी एक डिफेक्ट है ना नेयर सॉपीया इसका एक्चल नाम है ठीक है मायोपियाव होता क्या है, सुनो ध्यान से बात को दूर का धुंदलापन आया है ना, पास का तो ठीक ठीक है, कोई दिक्षत नहीं है ना, ये वज़े क्या है ये वज़े क्या है जिस वज़े से दूर का धुंदलापन आया तो आपको पहले समझना पढ़ेगा कि एगर एक healthy आई होती है, एक ठीक ठाक आई होती है, एक human adult जो की healthy है, वो किस तरीके से दूर की चीद आपको दिखाती है, तो भाई ध्यान से देखना, यहां जो बना हुआ है, यहां जो बना हुआ है, इसमें देखो क्या हो रहा है, कनवर्ज होगी कहां पे वेटा, रेटीना पर कनवर्ज होगी, कहां कनवर्ज होगी, रेटीना पर कनवर्ज होगी, बढ़ी है भाई, यह वाला object जो हो वाँ छप जाएगा, यह वाला object है, वाँ छप जाएगा, आपको image साफ साफ दिखेगी, ठीक है ना, अब पन क्यों आया क्यों आपको यह दूर का उबजेक्ट साफ नहीं दिख रहा क्या कारण है कि यह दूर का उबजेक्ट आपको साफ नहीं दिख रहा आई उसको समझते हैं यानि यह तो हमने हल्दी आई पड़ा अब जो पढ़ रहें वह पढ़ रहें defected eye, myopic eye बोलते हैं, इसका दूसरा नाम है myopic eye ठीक है, myopic eye ओके, अब सुनना ध्यान से बात को myopic eye क्या होता है, देखो ऐसा है भई myopic eye होने का पहला कारण है दो कारण है इसके, पहला कारण पहला कारण यह है, कि भईया जो lens है ना आपका जो lens है ना आपका, वो इतना जादा सक्त हो गया है इतना जादा हाड हो गया है, कि उसकी power बढ़ गई है, power कैसे बढ़ जाती है भाई है, power ऐसे बढ़ जाती है कि muscle जो है ना, वो धीला नहीं कर पारा lens को, मतलब muscle में ऐसी contraction अगई है, ऐसी कमजोरी आ गए मसल के अंदर, है ना उल्टी तरीकी कमजोरी है मतलब यह किसने power को क्या करते है, बढ़ा दिया पतली नहीं कर पारा lens को पत्रा नहीं कर पारा, lens क्या हो गया? तगड़ा हो गया धिया से सुनना ध्यान से सुनना लेंस की पावर जो है वो बढ़ गई है ठीक है न अइसा हुआ किसेली ए Bangkok क्रेक्वेचर हो जिए कि आण से दिए और ग्रहना बचा हुआ है। ठेस्ट आप अब बताओ यह लेंज क्या करेगा। यह लेंज की ताकत बढ़ गई है ताकत बढ़ गई है पावर बढ़ गई है यानि फोकल लेंथ घट जाएगी और पहले फोकल लेंथ जो थी वो कहां थी बही पैरल लाइट आती है तो कहां फोकस होती है फोकल लेंथ पही तो फोकस पही तो आके मिलती है है कि नहीं तो फोकल लेंथ अगर कम हो गई है तो मतल से जाती है फोकस जाती कि नहीं जाती सीधी लाइट अगर आ रही तो फोकस जाती कि नहीं जाती तो बेटा हेल्दी आई के लिए यही फोकस है हेल्दी आई के लिए रेटीना ही फोकस है हेल्दी आई के लिए रेटीना ही फोकस है लेकिन यहां पर फोकल लंद घट गई है त अब रटीना फोकस नहीं रहा अब लेख हो गया कुछ एलब यहां लाइट मिलेगी यहुज लाइट मिलेगी बताओ रेटीना तक फाने पहुंचा यह पहुंचा व यह को बात को समझे गया यह उल्टा हुआ पहुँचा होगा यहां तक है ना और उसके बाद शार्प इमेज नहीं मिलेगी आपको शार्प इमेज कहा मिलेगी आपके कहीं बीच में विट्रस यूमर में जाके बनेगी इमेज पर क्या फोटो रिसेप्टिव सेल उसको ले पाएंग यहां पर क्या पहुचा इसलिए धुंदला दिखा इसलिए मैं चश्मा उतार दूं अगर तो कोई कमेंट नहीं दिख रहा है ठीक है ना कोई कमेंट निख रहा उसके बाद ठीक है ना क्यों कि धुंदला हो गया जितनी भी लाइट आ रही है तगड़ा हो चुका है लेंस मेरी आँपका ऐसी कमजोरी आई ऐसा ऐसा डिखेक्ट आया कि लेंस मेरा तगड़ा हो गया अब वो पतला नहीं हो पा रहा तो जो कुछ भी लाइट आ रही है वो मेरी विट्रेस हुमर में बन रही है वो मेरे विट्रेस हुमर में बन रही है वो रेटीन तक पहुची नहीं रही है यह हाल हो रहा है यह हाल हो रहा है तो आई होप आपको बात समझ में आए कि यह होता किस वज़े से है मतलब मायोपिया है क्या चीज एक्चुली में मायोपिया अक्चुली में है क्या चीज है to which a person can see near objects, pass की चीज़े देख पा रहा है, but he cannot see distant objects clearly, देख लो भाई, देख लो भाई, देख लो, क्या लिखा हुआ है, ऐसा defect है, है न, जिसमें से can see near objects, pass का दिख रहा है, है न, लेकिन cannot see distant objects, near तो, near तो दिख जाता है, लेकिन distant नहीं दिख पाता, cannot, ठीक है न, तो ये दो वो गई, ये दो बाते हो गई, है न, कि pass का दो दिख जाता दूर का नहीं दिखता, हैना, अऒर ये किसलिए होता है, तो excessive curvature of eye lens, excessive curvature का मतलब क्या है, कि भैया अगर ऐसा curvature था तो ऐसा curvature होगया, मोटा ऊगया lens, excessive curvature आगया है, मोटा हो गया lens, तो इसको बोलेंगे एक्सिसिव करवेचर दूसरा है elongation of eyeball अब ये तो जनम जात हो सकता है वाई है ना या और वजों से हो सकता है elongation का मतलब होता है फैल जाना खिच जाना बड़ी हो जाना तो eyeball जाना मोटी मोटी हो जाती है अब ये जनम से भी हो सकता है ये बाद में कोई और disease के करण से भी ऐसा हो सकता है कि eyeball में क्या आ गया है elongation आ गया है eyeball में क्या आ गया है elongation आ ठीक है ना eyeball elongate कर गई है माने खिच गई है मोटी हो गई eyeball तो यह दोनों वजों में क्या देखने में आता है मयोपिया देखने में आता है ठीक है तो आई होप आपको दोनों बातें समझ में आ गई है ना असे सिर्वाली लेंजस का मोटा होना जिसकी वजासे पावर बढ़ने के विजा से बीच में बं जाता है अब इसको करें और आप बात आती है को तिक करें इसको ठीक कशने क्या सक ondo थीक करएं चाहिव रैंब धर से आए मैयोपि या कौन सी बिमारी है, बिमारी नहीं है, कौन सा defect है, दूर का देखने वाला, दूर का ना दिखने वाला defect है, तो आपको object का रखना पड़ेगा, कहीं दूर रखना पड़ेगा, तो आपने कहीं दूर object रखा, कहीं दूर आपने क्या रखा, object रखा, या आपको object कहीं दूर प कड़ी हुई है क्या का रिए यह तो पहले कर देगाartet हम यह रह Columbने चाहते हम यह क्या चाहते हम conception करें रेटीना पर्यש करें है रेटीना पर कभ रह तो रेटीना पर Converse कर्वाने कि क्या करना पढ़ेंगा इस लेंच को बुद्धु बनाना है कि नहीं, यह lens हो गया strong तो इस strong lens को कमजोर करना पड़ेगा, हाँ की ना यही तो बात ना भाई, यही तो concept है इस strong lens को क्या करना पड़ेगा, weak करना पड़ेगा यानि जितना हो सके क्या करो, इसका opposite करने की कोशिश करो है ना, इसका opposite करने की कोशिश करो जैसे ये जो, ये जो lens है, ये convex lens है, तो हम क्या करेंगे, हम इसके आगे लगाएंगे concave lens, हम बहुत चालू है, हम बहुत चला आगे, हम इसको बुद्धू बना देंगे, कैसे बुद्धू बनाएंगे अभी दिखाता हूँ, अभी दिखाता हूँ कैसे इसको बेफकू सब्सक्राइब अब इसने हलका अलका जो light को फैला दिया है तो कहीं दूर से किसी दूर object से light सीधी सीधी आ रही थी अब ध्यान से सुनना समझ में नहीं आएगा नहीं तो यह जो दूर object से light सीधी सीधी आ रही थी इसने उस light को फैलाने से क्या किया जब इसने स्लाइट को फैलाया तो क्या किया जब इसने स्लाइट को फैलाया ना तो ये ये पीछे कहीं पीछे कहीं कनवर्ज होती अपियर हुई बोलो ऐसा होगा के नहीं होगा बोलो ऐसा होगा के नहीं होगा ये कहीं यहां ये कई यहां कनवर्ज होती क्या हुई अपियर हुई ये कई यहां कनवर्ज होती क्या हुई अपियर हुई तो पता क्या होगा अब सुनना बात को ध्यान से concept है ये और ये light का concept है ये light का concept है अब्जेक्ट था अपना अब्जेक्ट था उससे जो लाइट आ रही थी उसकी इमेज को इस लेंस नहें बना दिया यानि ये इमेज है यानि ये इमेज अपिन को यहां बनी है इस object की image वह यहां बनी किसने बनाई क्यों कि इढ़ाई मेज करता है तो डेवर्ज करेगा तो अपने फोकस को यूज करके करेगा ना भई अपने फोकस को यूज करके डेवर्ज करेगा ना भई तो इस फोकस को यूज करके इसने क्या किया यहाँ पर इमेज बनाई यहाँ इमेज बनाई अब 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 सुनना अब पता क्या होगा ये जो lens न हमारा ये वला ये जो हमार याँक का lens है इसको ये लगेगा कि जो light मुझे मिली है इसको, मुझे नहीं इसको जो light इसको मिली है न वो तो ऐसी मिली है वो तो ऐसी मिली है, फैली फैली है ना, वो तो ऐसी मिली है, फैली फैली तो यह जो light है न यह कहां से आ रही है पता है यहां से आ रही है इसको लगेगा कि मेरा object तो यही है इसका object यह है जिसकी image यहां बनी लेकिन इस lens को लगेगा मेरा object तो यही है क्योंकि इसको यह तो दिखी नहीं रहा इस lens को आख के lens को यह तो दिखी नहीं रहा इसको तो यह इसको यह देख सकता इसलिए इसको यह दिखेगा इसको यह दिखेगा क्योंकि यह इसको देख सकता इसलिए समझ गहें न वही जो इसका फार यहां परीट तक देखले आता लेकिन बिना चिश्में के तो मैं यहां देख पाता हु ये लेंस ने करी चलाकी इस लेंस ने पता है इस वाग़े को बहुत भालगा है ना उसने नौस्वाइब यह पढ़ा तेरा आप जक्त तो तो कहां पרशान हो रहा है तू तो कहां दूर तक देखा दूर तक मत देख मैने तरह काम असान कर दिया मैंने तेरे लिए यह लैस्ट बोलेगा इसको कन सब्सक्राइब कर दिया है तो यहां से लुञार क्या दिक्कत है यहां से उठाने में कोई दिक्ट नहीं कहले हैं मेरे को दूर पर मुझे नहीं ने देख पारा है ना उन्हें दो तो यहाँ से यहां से जो ऑफजेक्ट है और तक है अब भाइसको और वे शीटा है गया नहीं cognitive लुए को हुए इसको प्रोजट्ट की इन इस यहां बनी है घब इस औब की में यहां बनी है तो तो ये वाली image इसके लिए एक new object का काम करेगी, ये वाली image इस lens के लिए एक new object का काम करेगी, तो ये new object में से जो रे निकल किया है ये वाली, ये जो new object में से रे निकल किया है ये वाली, ये उठा के converge करतेगा इसको कहां? रेटीना पर, क्योंकि ये तगड़ा है पहले से ही, ये पहले से ही तगड़ा बना वैठा है, तगड़े वाले, तगड़े वाले के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, फैली हुई light को converge करने में, अगर lens तगड़ा है ना, तो उसको दिक्कत नहीं होगी, कि फैली हुई light को क्या करते वो, converge करके कहां बना दे, रेटीना पर बना दे ठीक है ना, कहां बना दे, रेटीना पर बना दे, तो इसलिए जो, जो object यहां बना है, उसकी image, यहां दिखेगी eye dash, समझगे बात को, जो आपका original object था, वो यहां था, जो असली object था, जो actual object था, वो यहां था, उसकी image को उठा करके, इस lens ने, सहयोगी lens ने, correct करने वाले lens न और कहां करवर्ज कर दिया, रेटीना पर करवर्ज कर दिया, तो यहां पर double game चल रही है, देखरेओ, यहां पर double game चल रही है, यहां पर दोनों ने अपने, अपने object, अपनी, अपनी सहूलियक के साब से उठाए, और अपनी, अपने बातचीत करके, वहीं परी image को रख दिय जहां से यह उठा सकता था, ठीक है न, वहीं रख दिया, जहां से इसको उठा सकता था, ठीक है, और कहां बन गी image, रेटीना पर बन गई, तो यह था correction किसका, मयोपिया का, किसने किया, किसने किया correction, कौन है corrective lens, कौन है corrective lens, तो corrective lens है concave, ठीक है, corrective lens है concave lens, यह बात ध्यान लखना वाई ठीक है और Concave Lens की Concave Lens ने किया क्या यहाँ पर Concave Lens ने Light को फेला दिया तो इसलिए बोलेंगे कि वाई ये तो ये तो diverging है ये तो diverging nature का है तो nature पूछ ले तो क्या बोलोगे वाई diverging nature है ठीक है ना तो ये सेना वाई इसका इस तरीके से correction होती है, इस तरीके से correction होती है, ठीक है, इस तरीके से correction होती है, ओके, बढ़ते आगे, बढ़ते आगे, चैट में ध्यान ना दें, चैट को छोड़ दें, clear हो गया, तो भी मुझे पता चल जाता है, clear हो गया भाई, ठीक है न, clear हो गया, तो भी मुझे पता चल जाता है, clear हो को आगे बढ़ते हैं दूसरे डिफेक्ट पर आते हैं अब यह जो दूसरा डिफेक्ट वेटा वह है है इसका नाम है हईपर मेट्रोपिया का मतलब होता है पास का धुंदलापन जो मयोपिया है ना ज़स्ट उल्टा है नवह क्या था दूर का दूंदलापन था यह क्या है— पास का धुम्दलापन है पास का साफ नहीं दिखता क पड़ नहीं पाते है iz節 हमें किताब खूलते हैतो कि अ में थे फेतार अलिप D00 और mobile phone को ऐसे रखके पढ़ते हैं, आपने देखा होगा बड़े जो लोग होते हैं, principal sir type जो लो, principal madam type है ना, यू रखके पढ़ते हैं, गर चश्मा नी होता है तो चश्मा ले किया भाई मेरा, फिर चश्मा लेके आते हैं, फिर लगाते हैं, फिर हाँ ठीक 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 पढ़ते और उस age तक उस अधेड उमर तक है ना 40 की age तक जो उनका नियरफर पॉयंट हुआ करता है 25 cm अब वो 25 cm खिक कर elles के पीछे चला गया है आब वो 25 cm खिक के कहा चला गया पीछे चला गया कूँ पीछे चला गया है क्यू 25 cm पर अब साफ नहीं दिखता क्यू 25 से पचास हो गया, क्यों पच्चिस से असी हो गया, क्यों एक मिटर दूर से उनको साफ दिखता है, लेकिन उससे पास वो नहीं देख पाते, पास आते धुनला हो जाता, इसके पीछे कारण क्या है, आउ कारण को जानते हैं और पड़ते हैं, ठीक है न, देखो, सबसे पहले तो यह पढ़े दो भाई, इस अ काइंड आप डिखेक्ट इन विच हुमन आई इस अनेबल टू सी नियर अब्जेक्स क्लिरली बट कैन सी दिस्टन अब्जेक्स क्लिरली है न, ऐसी लिखा हो, कारण क्या है, दो कारण है, पहला, पहला कारण, पहला कारण है जो कारण बिल्कुल पिछले वाले का उल्टा था, ठीक है न, जो पिछला वाला कारण था, उसका बिल्कुल उल्टा कारण है, पिछले वाले कारण में क्या हुआ था, पिछले वाले कारण में लेंस हो गया लेंस हो गया था मोटा, क्यों हो गया था, क्योंकि मसल ऐसे अकड़ गय थे उसको लेकर के, उसको पकड़ गया ऐसे अकड़ गय थे, क्यों मोटा सा हो गया था लेंस, यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर पतला सा हो गया लेंस, जानी निये लेंस में, लेंस की जान ही खतम हो यह क्यों भुड़ापा आ गया है मतलब भुड़ा पा आ रहा है आया नहीं है सूकätt है लुगा अने वाला है ना तो इसले क्या हुआ भुड़ा लग लुड़्य कमजय कोफ़। ठीक है ना मसल अगर कमजोर हो गए हैं तो लेंस पतला सा हो जाएगा पहले मोटा सा था अब पतला सा हो गया है अब यह मोटा हो नहीं पारा माने पतला होने का मतलब क्या है पतला होने का मतलब है कि पावर हो गई है कम, और पावर अगर कम हो गई है लेंस की, पावर अगर घट गई है लेंस की, है ना, है ना, तो फोकल लंद क्या हो जाएगी, फोकल लंद तो बढ़ जाएगी, यह बास समझ में आती है, यह बास समझ में आती है, उल्टे होता न दोनों, उल्टे होता न द और पिया होगा, है तो भही बता देना, है ना? आख ठीक, एक बच्चा बुच रहा, आख ठीक कैसे करें, आख के डॉक्टर के पास जाना वेटा, ठीक है यहाँ गलत आगेगो आप, आख के डॉक्टर के पास जाओ, ठीक है ना, अच्छा, तो पहले एल्दी आई की बात कर लिते हैं हम लोग है ना healthy है मैं देखो क्या हो रहा है आप PASKA देखना चारे हो पास का देखना चारे ना तो पास का देखना चारे तो अबजक्ट यहां पास में यहां से लाइट निकलेगे वह फैली हुई निकलेगी ध्यान से सुनना दूर अब अगर अप्जेक्ट है तो लाइट निकलेगी फैली हुई और इसे फैली हुई लाइट को पकड़के लेंस अगर तगड़ा है अगर मजबूत लेंस है अगर अपना फोकल लेंस को एडिजस्स कर पा रहा है पावर अफ अकोमोडेशन बढ़ी आ चल रही है कोई डिफेक्ट नहीं आ के अंदर तो तगड़ा हो करके क्या करेगा मजबूति के साथ ये उठा करके इसको कहाम बना देगा रेटीना पर बना देगा आपको अगर पास रखते हो तो छाफ CA आपको दिखता है पर अगर आगया है डिफेक्ट तो क्या होगगा तो power बेटा घट जाएगी, power घट जाएगी, power के घटने से focal length बढ़ जाएगी, power के घटने से focal length बढ़ जाएगी, तो sir, अब क्या होगा sir, अब जो light आ रही है यहां से, यह बहुत दूर हो गया, यह बहुत दूर हो गया वाई, यह बहुत दूर हो गया, पास से बनाते है लेंस के बसकी नहीं है बात को समझना अब लेंस के बसकी नहीं है यहां तक थी अब बढ़ जाएगी अब वो क्या होगा बढ़ जाएगी पहले पहले फोकल लेंद्ध घट रही थी यहां कहीं मिल रहे थे हैं ना पावर के बढ़ जाने से लेकिन यहां पर क्या होगा यहां पर कहीं पीछे मिलेंगे जाकर के ऐसे और ऐसे ठीक है ना मतार कनवर्जंस तो होगी कनवर्ज तो करेगा लेकिन उतना कनवर्ज नहीं कर पाएगा उतना कनवर्ज नहीं कर पाएगा जितना करन इखे न यहां कर पीछे कं रेटीना सこれで क्वेनल दीखेगा है आफंगी पहुपा रहा है पीछे कहीं हो रहा है है ना मतलब लाइड गाहा मिल रही है पीछे कहीं मिल रही है सस़ी वाद है तो यह गडवड़े और तो यह थी कैसी आई कद्लवाट अभी थीख करेंगे इसी करेंके य्ट राणे अभी ठीक करेंगे हैote और हाई पर इलावधिया है तो फोकल लंड बढ़ गई यह जो पीछे जा गरगे वह किर रहा है बिल्कुल सही बात है वई प्रणाम प्रणाम सभी को प्रणाम ओओ नबस्ते ठीक के अच्छा अब इसको ठीक करेंगे अब इसको ठीक करेंगे, तो पहले एक बार हम थोड़ी सी थेओरी पढ़ लेते हैं, कि वजे क्या रही है, इसके कमजोर होने की वो पढ़ लेते हैं, देखो क्या लिखा हुआ है, कि रहा है, decrease in the power of the islands है, देखो साफ साफ कह रहा है, साफ साफ कह रहा है कि रहा है, decrease हो गया power of the islands के अंदर, eye lens की power में हो गया decrement, eye lens की power में हो गया decrement, तो इसलिए increase आ गया focal length में, increase आ गया focal length में, इसलिए focal length क्या गर गई है, increase कर गई है, power के गटने से focal length बढ़ गई है, ठीक बात है, ठीक बात है, और यह दूसरा effect जो है, दूसरा जो कारण है defect का, वो है shortening of eyeball, यानि आखे छ हो चुटी-चुटी हैं, है न ऐसा जनम से हो कता है, जनम मतलब बच्पन से अशा हो सकता है, कि जनम से कुछ ہو गया, यह पिर कोई और defect हो सकता है, कोई बीमारी, कोई वो भी यही चीज़ पैदा करेगा, वो भी hypermetropia पैदा करेगा, है ना, तो hypermetropia के दो कारण हो सकते हैं, दो causes हो सकते हैं, cause बोलते हैं इसको, दो causes हो सकते हैं, पहला cause क्या है, power का घड जाना तो focal end का बढ़ जाना, ये पहला cause हो गया, दूसरा cause हो गया, shortening of eyeball, ठीक है ना, eyeball का चुटा-चुटा हो जाना, clear, बढ़िया, बढ़िया, अब करते हैं correction, अब करते हैं correction, फिक ना, hypermetropia को अब ठीक करने की कोशिश करते हैं, देखो बटा, ठीक कैसे करेंगे, ठीक कैसे करेंगे, हुआ क्या है मुझे बताओ, problem क्या ये बताओ, sir, problem ये है, problem ये है, पावर घट गई है तो इसका सेयोग करने के लिए इसकी पावर को बढ़ाने के लिए इसके जैसा ही कोई आएगा है ना इसकी power को बढ़ाने के लिए इसके जैसा ही कोई आएगा तो इसके जैसा ही कोई कौन आएगा इसके जैसा ही जो आएगा वो कौन आएगा तो भाई वो आएगा वो आएगा convex lens, वो आएगा convex lens, ठीक है, अब यह का कर लेगा, अगर convex lens आगया तो यह कर लेगा, यह again बुद्दू बनाएगा इसको, यह again इसको क्या बनाएगा, पागल बनाएगा, इस lens को पागल बनाने के लिए आया है, कैसे पागल बनाने के लिए अभी दिखाता हूँ, अभी दिखाते हूं कैसे पागल बनेगा ये लेंस, देखो भई, देखो भई, क्या होगा, देखो भई, क्या ओगा, ये आपका लेंस है, है ना, ये आपका लेंस है, convex lens है यह, light आ रही है, light आ रही है, तो object यह रहा, यह object है, है ना, आप तो उसको 25 cm पर रखोगे न, तो आपना तो उसको side distance पर रखा 25, दिखा आपको कुछ लिए रहा, चश्मा लगा लिए, आप दिखना start हो गया, चश्मा लगा लिए, आप दिखना start हो गया, तो ऐसा क्या क से जो light निकली ना, फैली फैली, इसने पता क्या कर दिया, इसने थोड़ा सा इसको पहले ही converge कर दिया, बात को समझना, ये जाने को ऐसे जा सकती थी बेटा, ये lens ना होता तो ये ऐसे निकल जाती, कुछ ना दिखता तुमको, कुछ ना दिखता तुमको, ये light ऐसे चली आत अब क्या होगा, आप ध्यान से सुनना, इसने जो light को हलका सा मोड़ा है, ऐसी जाती light को जो हलका सा इसने मोड़ दिया है, इसने क्या कर दिया है, इसने बहुत बड़ी help कर दिया है, इसने बहुत बड़ी help कर दिया है, क्या help कर दिया है, इस object को, ध्यान से सुनना आप क्या बोल रहा हूं इस object को उठा करके यहां यहां पेश कर दिया इसने यहां इसकी image बना दिया है जो अक्षर या लिख यहां भारgeld टाईमस आज मोदी जी ने यह किया वो किया मिश्चा जो भी लिखा हुआ है वो कहा दिख रहा है वह कहाँ रख दिया इस ने ऊठा करके चश्में बंस आटारी अपर दिया । समझगे ने वाइथ को अब ये क्या वोलेगा पता है ये नहीं यहां पर एक it object or एक औब्जेक्ट ओधेख्ट है जिसको यह लेंस बड़े आराम शेड़ता है जिसको यह सकता क्यों कि 25 cm ओब इसको दिखता नीं यह 25 cm होगा ना जया अपने एक्चुल में लाइट को उठा लेगा समझगे न मतलब ध्यान से समझना कि पास में रखा होता अगर औबजेक्ट यहां सुनना जो बोल रहा हूँ अगर पास में रखा होता अबजेक्ट तो ऐसे लाइट आती है ऐसे light आती है ना, रोग कितनी बड़ी कैंची खुल रही है, है ना, कितनी ज़ाधा diverging light आ रही है, लेकिन दूर रखा होता तो उतनी डाइवर्जिंग नहीं होगी वो, उतनी diverging नहीं होगी वो, समझे रहो ना, क्योंकि दूर से खुल गया है वो, बात को समझे ना, पास केंटीमेटर पर रखा object था, वो असल में, है तो 25 पर ही, है तो 25 पर ही, लेकिन इस lens ने क्या किया उठा के, वहां रख दिया, जहां से ये साफ साफ उठा पाए, ये साफ साफ वहां से आती light को पकड़ पाए, तो वहां से आती हुई light को इसने पकड़ा, और कहरा कोई दिक मतलब इस lens ने इसका काम बाट लिया, जो काम जवानी में ये अकेला किया करता था, अब ये दो मिलके कर रहे हैं, ऐसा समझ लो, ऐसा समझ लो, ठीक है ना, आई होप आपको बात समझ में आई, ठीक है न, अब ये जो image बनेगी, ये बनेगी, आई डैश, क्योंकि इसकी वा image बनाएगी, ठीक है न, तो I hope मैं आपको समझा पाया कि hypermetropia, यानि far sightedness, दूर का साफ दिखना, नस्दीक का साफ ना दिखना, क्या होता है, ठीक है न, बच्चे गजब गजब लिख रहे हैं, मतलब समझ में आगया होगा, वो मुझे पता चल जाता है, जब समझ में आता प्रेस बायोपिया का दूसरा नाम है old age hypermetropia, यह भुडापे में आता है, यह होता क्या है, यह दोनों होते हैं, ना पास का साफ दिखना, ना दूर का साफ दिखना, दुन्दला ही दुन्दला हो जाना, आप बोलोगे sir human eye and colorful world पढ़ा रहे हो, तो colorful world की बाते करो, यहां करे प्रेस बायोपिया यानि old age hypermetropia का मतलब होता है, ना तो पास का दिखना, ना दूर का दिखना, और उसके पीछे मुखे कारण होना बुडापा, तो यहां पर देखो साफ साफ लिखा हुआ है, के decrease आया है flexibility में eye lens की, eye lens की flexibility जो है वो decrease हो गई है, eye lens की flexibility decrease होने का मतलब क्या है, के भाया ना तो दूर का सही से converge कर पा रहा, ना पास का सही से converge कर पा रहा, ना तो 25 cm पर ठीक से देख पा रहा, ना infinity पर ठीक से देख पा रहा, कई बीचों में कुछ range उसको सही से दिख पा रही ना पास की ठीक से दिख पा रही है, ना दूर की ठीक से दिख पा रही है, तो ऐसी कुछ प्रॉबलम हो गई है भाई, यह कब होता है, ओल्लेज में होता है, इसलिए नाम भी ओल्लेज हाइपरमेट्रोपी आए, एक बार पढ़ लिया जाए इसको, It is a kind of defect in which human eye, which occurs due to aging, यह देखो, aging माने जुरियां पढ़ना नहीं है, जुरियों की tension होती है, जुरियां पढ़ना नहीं है, आखो की problem भी है, ठीक है, तो वो है यह, है ना, it happens due to the following reasons, पहला क्या हो गया, decrease in the flexibility of violence, ठीक है, और दूसरा है, किसी और कारण से weakness आना मसल में, बहुत weakness आए जा रही है, आए जा रही है, मसल के अंदर कुछ भी हो सकता है, तो gradual weakening of silvery muscle, ठीक है ना, a person may suffer from both myopia and hyper, दोनों हो सकते हैं, और दोनों की severeness अलग-अलग हो सकते, यह निकि जितना myopia, उतना है hypermetropia, कुछ percentage myopia की, कुछ percentage hypermetropia की हो सकती है, कोई diagram नहीं है, इसके लिए specific है, और वो ईडोनों diagram है, दोनों काम इसके अंदर चलते हैं, तो कोई एकठा diagram नहीं बता सकता मैं इसका आपको, है ना, लेकिन मैं आपको इसकी correctiveness जरूर बदाता हूं, कि correct कैसे होता है, ठीक है, तो correct करने के लिए, correct करने के लिए, जैसे यहां पर, correct करने के लिए, जैसे यूस किया जा रहा था है ना करेक्टिव लेंस कौं सा था पर कन्वेक्स लेंस था चन्वेक्स लेंस क्लेक्सuan ट्वेक्स कॉन सा होता है कनव्रजिंग नेशर ने चरका होता हैहिएcidos बुgression करेंडर के अंदर हां साबात है ठेफरड क्लेंग सी लिए चरटण Bifocal lenses यूज होते हैं बेटाजी, Bifocal lenses आपने देखे होंगे इस तरह के चश्में, आपने देखे होंगे इस तरह की N के, इनक बोलते है न, इस तरह की N के, जिनके अंदर आपको ऐसा दिखाओगा कट, ऐसा कट दिखाओगा आपको इस तरीके का, देखाय क्या देखाय क्या इस तरह का कड़ देखाय क्या आपने हैं उपर वाला उपर वाला लेंस जो होता है वह दूर का देखने के लिए होता यानि यानि वह कॉनकेव होगा है ना और जो पास का देखने वाला यानि हाइपर मेट्रोपिय को ठीक करने वाला वह कॉन सा तो concave or convex का, हाँ, bifocal, बिल्कुल, है ना, concave or convex का क्या होता है, दोनों का एक तरीके का combination होता है, ठीक है ना, उपर जो है वो concave, नीचे जो है वो concave, तो कि दूर का देखना तो उपर से देख लेगा, पास का देखना तो नीचे से पढ़ेगा, ऐसे करके, है ना, ऐसे देखेगा, आखे यहां से, आखे यहां से देखेंगे, नीचे से, ठीक है न, मेरा वोला लेंस नहीं है, सुन लो, ओलंपियड ओलंपियड के लिए काम आ सकता है, अस्चिक मेटिदम, ठीक है, अस्चिक मेटिदम क्या होता है, अस्चिक मेटिदम होता है भीया, के, सुनना, अब यह समझ में आ जाएगा, अगर आखे ठीक हैं, तो तुमको जाल ठीक दिखेगा, जाल, जाल समझते ह समझते हो matrix matrix समझते हो matrix यह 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 ठीक है ना आपको यह matrix ठीक ठीक दिखेगा आपको यह matrix जो है वो ठीक दिखेगा है ना लेकिन अगर आपकी आखों में defect है जिसका नाम है अस्ट्रिक में अगर आपकी आखों में ऐसा defect जिसका नाम है अस्ट्रिक में तो आपको यह जाल जो है ना यह जो parallel lines जना जो ऐसे-यसे parallel है और जो ऐसे ऐसे parallel है वह आपको रूछ कूछ ऐसा दिखेगा मतलब वो बच्चा बच्चों मैं होती है दिक्कत बेटा यह है ठीक है ना बच्चों में होती है दिक्कत ठीक है ना वो बच्चा देखने में आती है बच्चों के अंदर यह दिक्कत है ना वो बच्चा जिसको और स्टिक्मेडिजम है वो पैरलल लाइन्स दो या दो से अधिक पैरलल लाइन्स के अंदर फरक नहीं उसको यह ऐसे कप्ड दिखता एंद्ध कि इस तरीक ऐसा डिखता है। इसको बोलते है Cylendrical Problem भी है Myopia भी है Cylendrical बहुत बच्चों में होती है Myopia भी है Cylendrical Problem भी है Hypermetropia भी है Cylendrical Problem यो Cylendrical Problem के नाम से जाने जाती है लेकिन असल में ये है Astigmatism इसको भूते है Astigmatism है ठीक है ना बच्चा या लिख भी रहा है Cylindrical lens के बार तोफ और बहरा होँआ सा होता है, इस तरीके से बार बहरा उपरा हुआ सा lens होता है, ऐसा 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 मिजे ना जज की, अगर अपको भी यह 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 इस्टना जदा पढार हो आपको भी है यह यह धिया, हां किस वज़ा से वज़ा ही हो वज़े क्या है correction मैंने पहले बता दिया आपको वजे बतायता हूँ वजे इसकी यह बेटा के corneal defect होता है अब यह जनम से भी हो सकता है बाद में भी हो सकता है accidental भी हो सकता है no idea बायवाला से पूसना भाई यह बायवाली कोई मैम तुमको मिल जाए बागी श्री मैम आजाए यहां समरिदी मैम जो भी आज़ा उनको पकड़ ले ना उनसे पूसना भाई क्यों होता है ठीक है तो basically है कि जो irregularly shaped cornea होता है cornea की shape कैसी होती है आप जानते हो ना bulge out होता है curved shape होती है उसकी तो कभी-कभी curved shape ना हो irregularly shape हो ठीक है ना कैसी shape हो irregular shape अगर हो cornea की ठीक है ना या फिर distorted lens हो lens में भी हो सकता distortion आजाए जो अंदर का lens है वो भुर-भुरा सा जाए है ना उबढ खाबड सा हो जाए वो lens या cornea उबढ खाबड सा हो जाए तब ये दिक्कत आ सकती है astig maddenum नाम की ठीक है मैं एक बार पड़ लेता हूँ इसको in this defect in this defect a person cannot focus on both horizontal as well as vertical lines at the same time so the person can see objects clearly only in one plane ठीक है ना ऐसा ही दिखेगा उसको जैसा मैंने आपको दिखाया उसको ऐसा ही दिखेगा ठीक बढ़िया बढ़िया बढ़ते हैं आगे यह last defect है जो यलो डब्बे में दे रखा होता है इसके बाद human eye वाला part पूरा खतम है और हम लोग फिर colorful world की तरफ चलेंगे ठीक है ना break मिलेगा आपको prism पढ़ाने के बाद prism से पहले break नहीं prism के बाद आपको break दिया जाएगा ठीक है ना तो cataract की बात करते है cataract की हिंदी होती है motiya सुना होगा आपने motiya बिंद है ना motiya बिंद कहते है इसको ठीक है ना बाई ये बाई बाई आदा ना उर्दा ठीक है ना motiya बिंद अभी यह मत कहना हिंदी पढ़ा दो ठीक है यह बच्चे कुछ भी लिखते रहते है ठीक है motiya बिंद ओके तो cataract का मतलब होता है motiya बिंद अभी ये क्या चीज होती है बाई ये चीज क्या है सुनना ये असल में lens का problem है आख का जो lens होता है ना उस lens के उपर दूदियापन आ जाता है दूदियापन बोले तो milky ने सा जाती है ये कहां से आती है protein grow कर जाता है आख के उपर कहां से आता है don't know biological, biochemical issue है कि protein क्या होता है वो ढख लेता है आख को और वो partially भी ढख सकता है जाले की तरह भी ढख लेता है net wise भी ढख लेगा bio पढ़नी पढ़ेगी उसके लिए आपको तो पता चलेगा कि क्यों आता है, कैसे आता है, किस वाय से आता है क्यों का वैसे reason नहीं है इसका ये किसी भी age में आ सकता है, किसी को भी आ सकता है heredity हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है कि उसके अंदर मोतिया उतरा है, ऐसा बोलते है मोतिया आ गया है, यह बोलते है आख बनवाने जा रहे है दादी को लेके गए है आख बनवाने उनकी तो इसका मतलब आख बनवाने का मतलब है कि मूतिया का उप्रेशन करवाने लेगे गए, कोई नहीं आख नहीं बन रही होती, कोई फेक्ट्रिया नहीं हमाँ पर आख बनाने वाली, है ना, मूतिया का उप्रेशन होता है वो, है ना, कैटरेक का उप्रेशन होता है वो, तो आख के उपर protein जमने के कारण से वो protein कितनी भी मात्रा में जम सकता है, वो पता नहीं, अब किस age में जमेगा, कितना जमेगा पता नहीं, ठीक है ना, तो दिखना धीरे-धीरे कम हो जाएगा, partial blindness आ सकती आख के अंदर, ठीक है ना, partially vision जो है वो lost हो सकता है, partial vision जो है वो क्या कारण है, कई कारण हो सकते हैं, multiple कारण नहीं भी हो सकते हैं, मैंने पढ़ा था इस बारे में, है ना, तो इसलिए, हाँ, ठीक है ना, तो इसलिए, इसका इलाज करवाना पड़ता है, मोतियाविंद का, है ना, मोतियाविंद का इलाज कैसे होता है, मोतियाविंद का इलाज फीक ने लेंस तो खुराब हो गया उसके उपर दूदिया पना गया ऊट नी सकता लेंस का अवह है तो भार आ जाएगा लेंस उसकी जगह पर क्या करेंगे नया लेंस लगाएंगे Artificial Lens लगाये जाता है तो वो आख के अंदर डाल दिया जाता है और फिर दुबारा से बड़ी आख चल लगती है ना फिर केटरेक्ट होता है नी दुबारा क्योंकि वह आटिविचल लेंस आगया उसके उपर प्रोटीन वोटीन जमेगा नहीं है ना तो यह तरीके का सरजरी है जो हो सकती है दूसरी व पर लेजर डलेगी ठीके और वो प्रोटीन को तोड़ देगी या प्रोटीन को किसी और चीज में कंवर्ट कर देगी जो अगेन ओपेकनेस नहीं होगी जिसके अंदर है ना ट्रांसपेरेंसी हो चीज के अंदर कुछ ऐसे में उसको कणवर्जन कर दिया जाता है ठीके ना तो basically, मोतिया बिंध है क्या? ये ओपेकनेस है, ये ओपेकनेस है, ठीक है न, of islands, ठीक है न, और milkiness, milkiness हो जाती आँख की, ठीक है न, जिसकी वज़ा से क्या होगा? जिसकी वज़ा से, partially, partially, और wholly, impaired हो जाएगा, visually, ठीक है न, visually impaired हो जाएगा, व्यक्ती, ठीक है? व्यक्ती जो है वो, visually impaired का मतलब उसको दिखना बंद हो जाएगा, ठीक है न, तो काफी अब ही आज के लिए, आज के लिए मतलब अभी के लिए ये वाला topic, है न, light हो गया आपका, human eye आपका हो गया, complete, ठीक है? अजी difference between myopia, hypermetropia, इसकी आपको need नहीं है, है न, इस slide को मैं delete कर देता हूँ, आप खुद भी लिख सकते हो इसके बीच का difference, ठीक है न, इस बीच का difference आप खुद भी लिख सकते हो, जल्दी से हम लोग PYQ कर लेते हैं, ठीक है? तो which of the following eye defects can be rectified using cylindrical lens, तो आप जानते हैं, cylindrical lens हैं भी लोग क्या ठीक करते हैं, आस्टिग में ठीक करते हैं, है न, बढ़ते हैं आगे फटाफट से, आप परसन कैननोट सी clearly, cannot see objects at a distance more than 40 cm, he is advised to use lens of the power, ठीक है? तो सुनना भाई इसको, यह previous year question है, बोड में आया हुआ है, है न, अब वो CBSC वाले बोड में नहीं आएगा, तो कहीं तो आएगा, है न, तो पढ़ लो भाई, कोई दिक्कत नहीं है, करना तो आई जाएगा आपको, ओके, तो एक परसन मायोपिया है के हाइपरमेट्रोपिया है, जल्दी से बताओ, फिर आगे बढ़ रहा हूँ, फिर आगे बढ़ रहा हूँ, जल्दी से बताओ, मायोपिया है हाइपरमेट्रोपिया है, बढ़िया, बढ़िया, साबास, साबास, बढ़िया, बेटा मायोपिया है, है न, क्यो से दूर नहीं दिक्ष पाते तो दूरी की प्रॉबब्लम हो गई ना दूरी की प्रॉबलम क्यों सी होती है सम्एधिकर आ रहा है उसको मेरे को यह देख ले तुम चश्मा उतारूंगा दूर का नहीं दिखेगा भाई है ना, मेरे साथ तो तुम sympathize हो सकते हो ना यार है ना, he is advised to use the lens of power है ना, अब कितनी power का वो lens इस्तमाल करे, तो यह numerical है विटा यह numerical है विटा आओ जड़ा इस numerical को करते हैं, फटा फट से जल्दी से, इस numerical करना आपको सिखाता हूँ है ना, अब ध्यान देना, चैट को छोड़ देना चैट को छोड़ देना, अब ध्यान देना देखो होता क्या है, आपको सबसे पहले identify करना होता है कि problem कौन सी है problem है myopia problem है myopia, ठीक है, अब अब बढ़ो आगे बढ़ो आगे, ऐसा है तुम्हें जो trick सिखा रहा हूँ जो trick सिखा रहा हूँ, उस trick से तुरंत answer आएगा, नी तो पागल हो जाओगे सोस्ते सोस्ते क्या u लें, क्या v लें क्या f लें, क्या p लें क्या minus लें, क्या plus लें trick सिखा रहा हूँ, वो trick से सारे question हो जाएंगे एकदम question हो जाएंगे सारे के जारे, ठीक है ना देखो trick क्या है, trick ही है कि तुमको एक u चाहिए, एक v चाहिए ठीक है, एक u चाहिए एक u चाहिए और एक v चाहिए इस u v की help से आप f निकालोगे और उस f की help से आप p निकालोगे ताकि आपको क्या मिल जाए, पावर मिल जाए यही तो find करनी है, यही तो find करनी है है ना, तो u और v जो है वो question में given है लेकिन आपको दिखनी रे question में given है लेकिन आपको दिखनी रे मतब आइडली जो है वो कहां तक दिख सकता है अगर ये प्रॉबलम ना हो तो अगर ये प्रॉबलम ना हो तो आइडली कहां तक दिख सकता है तो सर आइडली दिख सकता है इन्फिनिटी तक है ना आइडली दिख सकता है इन्फिनिटी तक तो जो यू है ना वो आइडल कंड जो यू होगा वो हमेशा आइडिएल कंडिशन होगी quay sir we had given condition we had given condition वो दिक्कत आई तो infinity से सरक करके सरकता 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 कहा अगया पास में आगया तका ऑगया 40 cm के ब्यौंड उसको अपने दिख पा रहा तो आपने यू U ideal condition लेनी है, V given condition लेनी है, एक बात का ध्यान रखना बस U ideal condition, V given condition हमेशा ही करना है, चाहे hypermetropia है, चाहे neuropia है U है ideal condition, V है given condition बताओ ideally कितना तक देख सकता था, infinity तक देख सकता था पर देख कितना रहा है, 40 cm ही दिख पा रहा है दोनों के आगे minus लगाना है ठीक है ना, ये जुगाड है, ये जुगाड है, हर कोशन ठीक ही निकलेगा हर कोशन ठीक ही निकलेगा idle condition means पूछ रही है प्रिती गोयल प्रिती गोयल बेटा, idle condition का मतलब होता होना क्या चाहिए था और हो क्या रहा है होना क्या चाहिए था और हो क्या रहा है ठीक है ना होना क्या चाहिए था और हो क्या रहा है होना चाहिए था इनिफिनिटी था दिखना चाहिए था उसको लेकिन दिख कितना रहा है 40 दिख रहा है तो आइडल का मतलब हो गया होना क्या चाहिए था आदर्श क्या है आइडल का मतलब हो था आदर्श है ना I hope समझ में आई बात ठीक है तो u v और minus का sign आपने जबरदस्ती चेप देना है यहाँ पर चिपका दो minus का दो दोनों में चिपका दो और फॉर्मल लगा दो यहाँ पर lens formula फॉर्मल लगा दो lens formula 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u put करो जरा 1 by v कितना है वी है minus का 40 अब देखना solve कर रहा हूं और यह है minus का infinity जो वन बटा infinity होता है वो 0 होता है एक चीज के infinite टुकड़े कर दोगे तो कुछ भी हात में नहीं आएगा एक चीज के infinite टुकड़े कर दिए एक पीजा लेकर आया मैं आपके लिए लो खा लो लेकिन infinity वच्चे है उसको खाने के लिए पूरा पीड़ेवल्यू का जितना भी सब्सक्राइबर वेसा सारा आगया उस पीजों खाने करें तो हाथ में क्या आएगा बताओ हाथ में क्या इतने टुकड़े भी नहीं आएंगे हाथ में आपके ना तो जब एक को infinity से डिवाइड कर देंगे तो क्या आएगा जिरो आएगा जिरो है ना तो इसलिए यह वाला पार्ट हो गया जीरो अब वन बाई एफ इस एक्वल टू माइनस वन बाई 40 है दोनों को ही पलटना पड़ेगा आपको एफ को भी पलटो फोकल लेंद आ जाएगी फोकल लेंद आ जाएगी माइनस चालीश सेंटीमीटर मा पावर है हंड़ड़ लगाएंगे हंड़ड़ लगाएंगे हैना सिखाय हुआ है मैंने आपको हंड़ड़ लगाओ पीस इकोल डो जाएगा सौ बटा सौ बटा माइनस चालिस काटो जी काटो जी और काटो जी पावर आजाएगी माइनस धाई डायप्तर याद करो पावर में होती है कि हैंा बहुत सारे बच्च Mitte सब्सक्राइब क्योंकि फोकल लंध माइनस में तो पावर माइनस में निकल कि तो पीक है मतलब होता है कि कॉन सेलन्स लगा रहे हैं तो इक फोकल रहे हैं टॉलइन गुद्व इसकी पावर क्या होती है माइनस में होती है क्योंकि फोकल लंद भी उसकी कौन सी होती है माइनस वाला फोकस जा वह एक्टिव होता उसका है सारी बाते लाइट के अंदर मैंने आप लोगो से किये ठीक है अब नहीं पढ़ते तो क्या करूंगा है नहीं पढ़ते तो क्या करते हैं और प्रैक्टिस होगी उससे एक और कुश्चन आया विच आफ फॉल्विंग स्टेटमेंट इस ट्रू इने में से कौन सच्चा है जल्दी से बता दो यह भी सीडी कौन सच्चा कौन सच्चा कि हम ह हुँ ह Babi डी अ सारे बोल दो एक ए काम करो सारे बी सीडी चारो भूलो चारो भूलो एई लीफज एफजी ऐच वह तोभी बोल दो उए अगय कूरा लिखदो यह से लेके जड़ तक उसके आघए गय आता तो वह भी लिग दो रिशब पंत का मैथ छोड़के हम पढ़ा रहे हैं तुमको हैं तुमारी ABCD पढ़ने के लिए हैं सही से लिगो आओ देखो which of the following statement is true सच्चा कौन सच्चा कौन देखो भाई सच्चा कौन सच्चा कौन देखो पहले तो यह सच्चा नहीं हो सकता प्लस है और माइनस है कभी नहीं हो सकता है जो फोकल लेंथ का साइन होता भाई पावर का साइन होता है तो पहला खतम दूसरा देखो भाई यह भी नहीं हो सकता यह भी खतम तो यह आंसर होगा यह आंसर होगा अब चेक कर लेते कौन सा आंसर है ठीक है तो फोकल लेंथ 0.25 है और प्लस फोर डाप्टर है और कॉन केवलेंस की पावर पॉजिटिव कॉन केवलेंस की पावर पॉजिटिव होती नहीं है डी आंसर है चलो छोड़ो जो भी दिया है उसके ऐसी की तैसी है ना डी ही आंसर इसका डी ही आंसर इसका बढ़िया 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 फोड़ द या बस करो बस करो कमेंड लिगने बंद कर दो धन्यवाद धन्यवाद ठीक है आओ देखो एकौर कोशन आया यहाँ देखो बात कर रहा फार पॉइंट की मुझे बता कि वाट कब होती है मैयोपिया में करो का कि फार पॉइंट की वात कब सभास सवस वच्छो सभास संस्कृति तीवारी वटा जो पढ़ा रहू वह पढ़ ले जो बता दिया वह काफी है वजये वट्चे वड़ी आंसा दे रहें चागै Haagai मयोप्या की बात हो रही है, सबसे पहले J cin making कर से दूरृrat है bet सब नि है ना it inspector क्या हो power क्या हो लंस की तो याक नि से निकाल कर निकाल करके आपको पावर पता करनी है लेन्स की क्या होगी मैं कर रहा हुँ फटा फट से आप बस देखते जाओ क्या हो raha 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u 1 by f आपको पता नहीं है v तो पता ना कितना minus का 80 है minus और minus का infinity 1 by infinity हमेशा 0 होता है एक बीजा के infinity रुगड़े करूँगा तो कुछ नहीं हाथ में आएगा है समझ गए, field के साथ समझ गए f is equal to हो जाएगा minus 80 cm ठीक है अभी जब माइनस सी आई गया है माइनस सी आई गया है तो पावर भी निकाल ली जाए पावर होती है सो बटा एफ वो भी किसमें संटीमीटर में तो सो डिवाड़ वाई कितना minus 80 लो भाई आपे 0 से 0 कट गया है फिर से डाई आगया है तो थो 4 जा डे टो नेचर बता रहां ना भाई अगर पावर तो कनकेवलेंस है बेटा माइनस है अगर पावर तो नेचर में नहीं लिखना इसको नेचर में तो आपने diverging लिखना है वेटा, ध्यान से सुनना, नेचर में तो आपने diverging लिखना है वेटा जी, ठीक है, and power of the lens ये मैंने बता दी भाई, minus सवा, minus सवा, डेड़ ना है वाई, सवा है, minus सवा, शाबाश, कोई कोई डेड़ भी लिख रहा है, पता नहीं क्यों, ठी मैयोपिया के हाईपरमेट्रोपिया, ओल्ड एज परसन की प्रवल्म क्या होगी, मैयोपिया के हाईपरमेट्रोपिया, सावास, devil girl, tanu, अन्जना, ठीक है, सबसे पहले answer दिया बच्ची ने, शाबाश, tanu, अन्जना, शाबाश, है न, तो इसकी प्रोब्लम जोगी बेटा, वो होगी हाईपरमेट्रोपिया, जिसकी प्रोब्लम होगी, वो होगी हाईपरमेट्रोपिया, सही बात है, सही बात है, अब मुझे बताओ, हाईपरमेट्रोपिया के अंदर, आइडल कंडिशन क्या है, आइडल कंडिशन क्या होती है, आइडल कंडिशन क्या होती है, लगाना पड़ेगा आपको चेपना पड़ेका जवरस्ती ठीक है रियल ही रियल में क्या हो रहा है है न, actually क्या हो रहा है, actually मैं उसको 80 cm से पास नहीं दिख रहा, उसको जब 25 पे दिखा करता था, तब वो healthy था, अब उसकी आँख चलीगी पीछे, मतलब आँख नीचलीगी पीछे, उसका near point जो वो कहां चला गया, भी चला गया, है न, उसका near point जो कहां चला गया, पी चला गय यू को भी माइनस में, वी को भी माइनस में, ठीक है, F निकाला जाएगा, और फिर P निकाला जाएगा, आओ निकालें, आओ निकालें, आओ निकालें, वन बाए F is equal to 1 वी माइनस का 1 वाई U, यह लेंस फार्म लगाया, पुट करना है आप आपने, सबको पुट करना है तो कर चाहों बताई दें तुमको यह राज से पर्दा उठाई दे माइनस क्यों लगाया है किह देख यह देख ऐ TC Blood laughed के राइट साइड लेंश रेंश के लेंश के लेफ्ट साइड पर ही आपजेक्ट है और वही वाली इमेज उठकर वहा बंड रही One लेफ्ट साइड पर तो इस बिचारे लेंस के लिए इस बिचारे लेंस के लिए तो अब्जेक्ट भी नेगेटिव में है और इमेज भी नेगेटिव में है ध्यान से देख लो यहां तुम इसलिए नेगेटिव लिया गया है जुगार सिखा तो तुमको गवार है निये तु तो हाँ अब्जेक्ट भी यहाँ है ना और इमेज भी यहाँ है सभी बात है कि नहीं तो इमेज भी तरफ अब्जेक्ट भी तरफ है जो आप 80 सेंटीमेटर का डिसंस देए वह आख के भाहरी तो लोगे तो वह दोनों ही नेगेटिव में रहेंगे वेटा सोचा करो थोड़ा तो आपने इसलिए यू और भी दोनों क्या लेने होते है नेगेटिव लेने होते है क्योंकि दोनों आख के बाहर हैं दोनों आख के बाहर है इस तरफ है दोनों लेफ्ट साइड पर है दोनों image बनेगी ना last वाली जो अंदर बनेगी केवल वो positive होगी केवल वो positive होगी ठीक है चलो कोई नहीं आजो V को रखते हैं minus 80 minus 80 minus U कितना लेंगे minus 25 यह minus minus हो गया plus है ना तो हो गया minus 1YT और यह हो गया plus 1Y25 और यह 1YF ठीक है ना अब 85 का LCM ले लें अगर ठीक है तो क्या बनेगा 85 का LCM क्या बनेगा भाई 85 40 400 ले ले 400 ले ले ते 400 ठीक है ना तो 85 40 हो गया है ना और 25 का 400 कब आएगा 25 का 400 कब आएगा 100 आता है 4 पे 4 चुक 16 16 पे आएगा ना सही कर रहा हो ना बई 16 पे आएगा ना हाँ ठीक बच्चे लिख रहे है 16 पे ठीक है 16 पे आएगा 16 में से 5 गया 11 11 बटा 400 ठीक है कि नहीं है ना सही है ना तो F आजाएगा F आजाएगा प्लस का 400 बटा 11 यह आगया cm यह आगया cm पावर निकालोगे आप तो 100 वा। करोगे यह बच्चे डेसिमल में लिख देते हैं फिर रोते रहते हैं यहां पर यहां देखो सिदह 400 रखेंगे हम यह सिदह 400 बटा 11 रखेंगे यह 11 चला जागा उपर 2-0, 2-0 कट जाएंगे आजागा 11 बटा 4 यह आ गई पावर आपकी positive में आई यह आनी भी चाहिए positive में आई यह आनी भी चाहिए positive में power किसकी होती है nature, convex और convex कौन सा होता है converging converging ठीक है ना, तो converging लेना पड़ेगा आपको positive में और पावर में आपको निकालके दिखा दी, ठीक है जी, तो इस तरीके से आपने काम करना है बढ़िया, शावाश, आंसर दे रहे हैं बच्चे बढ़िया बात है ठीक है ना, यह वाला question homework में नीचे चाहिए नीचे नीचे माने comment box में चाहिए comment box में चाहिए, यह है तुम्हारा press by opya जिसको press press कर रहे हैं तुम यह है भाई press by opya जिसमें दोनों दिक्कते हैं ठीक है, जिसमें दोनों दिक्कते हैं, वो है press by opya ठीक है, इसका answer देना आपने कि distant vision को कैसे correct करेंगे और near vision को कैसे correct करेंगे, ठीक है यह photo तो हमारी है लेकिन हम solve नहीं कर रहे है photo हमारी है लेकिन हम solve नहीं कर रहे है तुम solve करोगा इसको, ठीक है हो मग हो गया है, हो मग हो गया है ठीक है, आते हैं हम लोग आते हैं हम लोग प्रिज्म पर, ठीक है प्रिज्म पर आते है ओके प्रिजम पर आते हैं प्रिजम ठीक है? ब्रेक कोई ब्रेक नहीं ब्रेक नहीं नो ब्रेक, प्रिजम पढ़ा के ब्रेक दूँगा atmospheric reflection और scattering से पहले ब्रेक मिलेगा अभी कोई ब्रेक नहीं अभी कोई ब्रेक की ज़र्त नहीं हम लोगों को चलो सुनो हाजी तो बात क्या है बात यह है कि हम लोग प्रिजम पढ़ रहे हैं और डिस्परेजन अफ लाइट पढ़ रहे है ठीक है ना प्रिजम और डिस्परेजन अफ लाइट यह दोनों चीदे पढ़ रहे हैं ठीक है सुनना आप ध्यान से बात को प्रिजम होता है प्रिजम होता है प्रिजम होता है प्रिजम होता है कि इस तरह का स्क्चर कि इस तरह का स्क्चर कि ऐसा स्क्चर ठीक है ना ऐसा स्क्चर जिसमें दो सिरे जो होते हैं दो एंडस जो होते हैं दो एंड नो होते हैं कितने ट्राइंगुलर फेसिस है एकколई के ऐसा वन मांक का कुशन देखा है में बना हुआ वह थीगे ना तो हाद और तला रहे ओं लिए सबसी और टीन जिए रहें और फिस देखो ये यह तैनि है एवाला रकेश कि तीन होते हैं होते हैं है जोटीन होते हैं ट्राइंगुलर फेस यह पूरा काच का बना होता इस लिए प्रिस्म का ऍाम कना मुग्लास प्रिजम रखा गया है काच प्रिस्म महाँ धर भी महबा घब क्या करता है इसके एक side पर, जो पिछली वाली side है, उस पर light डालेंगे, इसमें से light होती हुई निकलेगी, यहाँ इस वाले face से बाहर निकलेगी, एक face पर light डाली और दूसरे face पर भाई, जैसे isosilis triangle होता है ना, यहाँ से light पड़ेगी और यहाँ से light निकलेगी, ठीक है न, इधर से light आपका prism का, है न, 3D डाइगराम, वैसे बनाना नहीं आता, लेकिन आपको पता होना अच्छे कैसे दिखता है, हमको क्या करना है, हमको इसको यहाँ से देखना है, सामने से, आख टिकानी है, यहाँ यहाँ आख टिका करके इसको देखना है, जब इसको ऐसे देखोगे न, तो आपको क्या दिखेगा वेटा, ट्राइंगल दिखेगा, क्या दिखेगा, ट्राइंगल दिखेगा, है ना, यहां से आपको यह ट्राइंगल दिखेगा, यह मैंने बड़ा करके आपको भेज दिया, है ना, यहां पर मैंने आपको बड़ा करके दिखा दिया, ठीक है ना, अब हम क्या करेंगे? हम पढ़ रहे हैं Refraction Through Prism. प्रिजम के अंदर जो light bend होती है, वो कैसे होती है? ठीक है न? प्रिजम के अंदर जो light bend होती है, वो कैसे होती है? है न? हम यहाँ पर जो light डाल रहे हैं, वो monochromatic light डाल रहे हैं. सर यह monochromatic का क्या मतलब होता है? और सर यह NCRT में कहां दी हुई है? NCRT में दी हुई है, नीले डबे में. आप चेक करना activity के अंदर, बच्चे बोलते हैं activity नहीं कराते, मैं लिखता नहीं हूँ, कराता सब हूँ. लिखता नहीं है, specially कि activity कर रहे हैं वेटा, आप एक काम करना पढ़ने के बाद कोई भी activity उठा कर देख लेना, और वो आपसे ना हो तो बताओ, सारी हो जाएंगी, क्योंकि सारे concept में discuss करता हूँ, लिखता नहीं हूँ लेकिन, specially कि वेटा, यह activity number 13.1, activity ऐसे करे कि लिखता न नहीं, शौक नहीं है, लिखने का, ठीक है न, कराता सब कुछ हो लेकिन, अच्छा, हम पढ़ रहा हैं, monochromatic light, इसका क्या मतलब होता है, sir, what is monochromatic light, है न, तो mono का मतलब होता है, one, chromatic का मतलब होता है, रंग वाली, रंग वाली, ठीक है, और light तो light होती है, यानि आपने जो light डालनी है, वो single color की डालनी है, नहीं, white color की नहीं डालनी, single color की, single color का मतलब, या तो red डाल, या blue, या green, या yellow, कोई एक color की light उठालो, और वो आपने एक color की light डालनी है, ठीक है न, एक color की light उठाकर के आपने यहां डालनी है, थे न, कोई वी एक light हो सकती है, वो, कोई वी ए कलर की लाइट आपने उठाके यहां डालनी है, कहां डालनी है, एक फेस पर डालनी है, जैसे मैं यहां डाली थी, एक फेस पर आपने डालनी है, तो मैं डाल के दिखाता हूं आपको, ठेक है, और फिर देखते हैं किस तरीके से यह, रिफ्राक्शन होगी, है ना, किस तरीके स से लाइट डाली ऐसे ठीक है काफी है है ना ऐसे लाइट डाली ओके तो यह लाइट यह लाइट जहां से पड़ रही है अरे अपना वाला हरा वाला कांग यह आ गए ना दुनों ना ठीक है ठीक है तो यार हो देखो क्या रहा है हो यह रहा है कि बाहर इस कांच के बाहर है ना जो मीडियम है जो मीडियम है वो तो एर है वो तो एर है और एर तो होती है रेरर एर तो होती है रेरर लेकिन जब यह लाइट कांच है कि इंत गार्च में घुखे गी जब से गी से गलास में घुखेंगेDそうだ सो एर के मुकाबले होता है डेंसर न डेंसर है थे आंग लास्मी डेंसर है थसलिए अब क्या होगा अब सुनना फाइगा देखो यहार देखो यार, हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, यहां खिचेंगे नॉर्मल, यह नॉर्मल खिच दिया, है ना, यह नॉर्मल खिच दिया, बढ़िया, बढ़िया, नॉर्मल खिच गया, है ना, यह नॉर्मल खिच गया, ओके, ओके, बहुत बढ़िया, दोने निले होगे, शा का नाम है normal और अब होने वाली है refraction मेरे साथ-साथ draw करना मेरे साथ-साथ draw करना chatting वेटिंग छोड़ दो बड़ी chatting है करते हो तुम chatting छोड़ दो साथ-साथ draw करना मेरे ठीक है तो यहाँ जो light पड़ी है वो incident रहे normal ये रहा और ये वाला जो angle होगा ये होगा angle आई है ना angle of incidence ठीक है ना ये जो angle होगा ये होगा angle of incidence बहुत बढ़िया कोई दिक्कत नहीं आगे सुनो आगे सुनो आप अब देखो क्या होगा अभी ये जो light है ना अभी जो light है ना यहां करके रुकी है वो normal की तरफ bend करेगी आप ये बात जनते हो बहुत बच्चे लिख भ ठीक है ना तो एक बार आपने इसको normal की तरफ bend कर दिया ठीक है ना एक बार आपने इसको normal की तरफ bend कर दिया इस बार ये ray कहलाएगी refracted ray ये ray कहलाएगी refracted ray और इस angle का नाम होगा angle r इस angle का नाम होगा angle of reflection ठीक है ना इस angle का नाम होगा angle of reflection और और यहां पर आप दूसरा normal ख खीचा क्योंकि अब फिर से मीडियम चेंज होने जा रहा है अब फिर से मीडियम चेंज होने जा रहा है अब फिर से मीडियम चेंज होने जा रहा है पहले ग्लास था ना पहले एर से ग्लास था ना अब ग्लास से वापस एर में जा रही है ना वापस से किसमें जा रिये एर मे है अधिस्टाइब करेंगे लेकिन कैसे रेख करेगी नॉर्मल की तरफ के नॉर्मल से अलग तो इसा सभिय नोर्मल से अवे बिंडन करेगी ऐसे नर्मल से वह बैनन करेगी ऐसे और इस है ना यह वी चैनल गै कि तरस ऐसे हो इस रे का नया नाम रखा जाता है, क्या नाम रखा जाता है, इमर्जेंट रे, ठीक है, और इस इस एंगल का नाम होता है, इस एंगल का नाम होता है, एंगल E, एंगल E stands for angle of emergence, ठीक है, इस E angle stands for angle of emergence, बस यही था इसके अंदर जो कुछ था, ठीक है न, एक important बात और है, अभी तोर नुत बना इसक को अगना तो यह जा है अब जिसकी न मैंट करनी है वो मैं लिख लेता हूँ नमबर वन, नमबर वन है incident ray, ठीक है, नमबर तू, वो है refracted ray, नमबर तीन, वो है emergent ray, नमबर चार, वो है angle of incidence, नमबर पांच है angle of refraction जो यहाँ बन रहा है, है ना? और फिर angle of emergence जो बहार बन रहा है वो नमबर छे पे है, angle of emergence ठीक है, सर क्या इसके लावा भी कोई जुरुरी बात है बिल्कुल है यहां दो एंगल और है जो बड़े इंपॉटरेंट है यहां दो एंगल और एंट शुबर इंपॉर्टेंट सर कॉन कॉन से दो एंगल है नाम तो बता रहा हूं पहले eventualest देखो बई, एक एंगल है ये, एक एंगल है ये, सर ये एंगल कौन सा एंगल होता है, इस एंगल को बोलते हैं बेटा, एंगल оф प्रिज्म, क्या बोलते हैं इसको? एंगल of प्रिज्म, जो कि फिलाल आपको 60 डिगरी दिख रहा होगा, है न? क्योंकि ये एक्विलेटरल ट्र मेशा इसाट नहीं होता कभी प्रिजम ऐसा भी हो सकता है कभी प्रिजम ऐसा भी हो सकता है तो अलग-अलग अंगल हो सकते हैं इसके ठीक है न यह एंगल ऑफ प्रिजम बोलते हैं इसको नंबर साथ एंगल ए पूरा नाम लिख रहा हूं एंगल ऑफ प्रिजम बाकियों के सबसे जादा इंपोर्टन एंगल है यहां एक बच्चा लिख भी रहा है उसको प्रियम आरे नाम है उसका अरे जी अरे जी बहुत बढ़िया आठ्वा आठ्वा पॉइंट है ना और उस एंगल का नाम है एंगल डेल यह जो सिंबल मैंने बनाया पोटली जैसा यह पोटली जैसा जा यह आठ है उस आठ को पूरा नहीं किया मैंने इसको बोलते है ऐंगल ओफ़ डिवीएशन क्या होता सर double deviation की हिंदी होती है भटकना भटकना तो ये भटकन का एंगल है deviate हो जाना अपने मार्ग को छोड़ करके मार्ग भरष्ट हो जाना पथवरष्ट हो जाना जिस पथ पर चल रहे थे उससे भरष्ट हो गए कुछ और पथपर निकल गए ऐसा इस light ने किया है, जरा चेक करना, रोक दो चैट को, जरा चेक करना, जरा चेक करना, देखो जरा, ये जो light थी वेटा, अगर ये prism ना होता, अगर ये prism इसके रस्ते में ना आता, तो ये light जो है वेटा जी वो ऐसे निकल जाती, क्या कहते हो? ये अपने मार्ग से भटक गई, ये अपने पत्थ से भरष्ट हो गई, ये किसी और एंगल पर निकली, थीग है ना, तो ऐसे निकल रही थी, ऐसे निकल रही थी, है ना, लेकिन क्या हुआ, एक बार यहां मुड़ी, फिर भी ऐसे जा सकती थी, देखो भाई, ये ऐसे भी ज सकती थी लेकिन ऐसे भी नहीं गयी है ना ये कैसे चली गें आए जकर लिक यह और नीचे और नीचे तो आपने क्या करना इनिश्एल्रे मनें पहले वाली और व OH फाइनल रे यानी इमर्जेंट रे को दुन्वोगा मिला दोनों को क्या करना है मिला देना है अपने मिलेंगे कहां यह पीछे कर लो जरा इसको इसको जरा पीछे कर लो यह मिल गए अरे मिल जाओ प्यार से मिल जाओ तो हमको मिलाना आता है नहीं मिल रहे है है ना तो यह मिल गए यहां पर देखो जरा यह मिल गए यहां पर इस जगा आपार यह मिल गया देको यह एंगल दिख़र आपको यह वाला एंगल कि यह वाला अगल ल 옛 export वह जहां पर इनीशियल रेंनी इंसिदेंट्रे और ओर इमर्जेंट्रे दोनों मिल जाएं इस एंगल को बोलते डेल विस एंगल को बटकी है रहे कितनी ज़्यादा भटकी है ठीक है ना बना लो इसको एक बार एक्स्ट्रा पॉलेट करके बिल्कुल सही कहा है रिशब गुपता एक्स्ट्रापॉलेट करेंगे हाँ सही बात है ना तो इंसिदेंट रेको और इमर्जेंट रेको एक्स्ट्रापॉलेट करेंगे जल्दी से बनाओ जल्दी से बनाओ लिखो हो गया लिखो हो गया फिर आगे बढ़ते हैं लिखो हो गया फिर आगे बढ़ेंगे लिको हो गया फिर आगे बढ़ेंगे जल्दी से ठीक है जी इंसिनेंट रे को आगे बढ़ाया और इमर्जेंट रे को पीछे बढ़ाया जहां दोनों मिल गए उसको बोलेंगे भटकन का एंगल जल्दी से जल्दी से जल्दी से हो गया ठीक है hugs रफली बनाया ये scale pencil से बनाया है कि मिर को भेजना वेटा है ना जहाँ जो जो ड़ो उओ वेजना मिर को डाल्या पेसे ने से अधिर से बनाई थिभाना के ने रहे चाही तुमने चलो बढ़ते हैं आगे, ये थी monochromatic light, single light ray जब डाली गई, ठीक है, आओ बात करते हैं electromagnetic spectrum का, आओ बात करते हैं electromagnetic spectrum का, देखो भाई, ये topic जो है important है बहुत जादा और बच्चों को बड़ा interesting लगता है वाला topic, और इसका background देना पड़ता है क्योंकि ये background NCRT में है ही नहीं, त अगर आपने ये नहीं पड़ा तो, है ना, ये नहीं पड़ा तो आपने, तो ये है electromagnetic spectrum, क्या होता ये EM spectrum, electromagnetic spectrum, देखो होता क्या है, है ना, थोड़ी सी थोड़ी बतानी बढ़ेगी, सुनना ध्यान से, है ना, सच्चाई बाते हैं, सारी सच्चाई बाते हैं, सच बोलता हूं लाइट फैक्ता है अपने में से क्या फैक्ता लाइट फैक्ता है अब ये सर लाइट कहां से आती है सन के पास सन का सोर्स क्या है लाइट फैक्ने का तो बेटा सन का जो सोर्स लाइट फैक्ने का वो है उसकी नाभी किये है ना सनलगन जो जिसको आप बोलते हो नुकलियर फ्य तो नाभी की सनलगन और जो distortion होगा जो टोट रहा है जो fusion होगा nuclear energy का nuclear energy का fusion और fusion होता है उसकी वजा से यह radiation निकलता है उसकी वजा से यह E.M waves की form में Pूरे भ्रमाणड में फैली होती है पूरे भ्रमाणड में यह चीज फैली होती है इसको बोलते हैं electromagnetic spectrum, electromagnetic wave spectrum, spectrum क्या ची दोती है, यह band है पूरा, जिसमें अलग-अलग wavelength पर अलग-अलग properties वाली electromagnetic waves आपको दिखती है, ठीक है, कुछ की wavelength कम है, कुछ की wavelength जाद है, है तो यह wave ना, तो यह अलग-अलग wavelength वाला complete band है, अलग-अलग wavelength वाला complete band है, ठीक है ना, इसमें स इसमें से कुछ छोटा सा हिस्सा है वेटा इसमें से कुछ छोटा सा हिस्सा है वेटा जी जो हमको हमारी आख से दिखता है बात को ध्यान से समझना चैट को रोग दो बात को ध्यान से समझना इसमें से छोटा सा हिस्सा है जो हमको हमारी आख से दिखता है ठीक है ना उसको हम बोलते हैं visible spectrum, क्या बोलते हैं उसको, उसको बोलते है visible spectrum, है ना, तो क्या सर बाकी आँख से नहीं दिखता, नहीं भाई, इंसान की आँख से बाकी नहीं दिखता, बाकी कोई भी चीज, बाकी कोई भी spectrum का जो पाट है, EM wave का जो पाट है, वो इंसान को आँखों से नहीं दिख यही बैंड जो है वो विजिबल रीजन में आता है यही बैंड जो है यह हमारी आखे पकड़ पाती है यही बैंड जो है वो हमारी आखो को दिख पाता है इसके अतिरिक्त कुछ नहीं दिखता इसके अतिरिक्त आँखों से हम पकड़ नहीं पाते हमारे light sensitive cells यानि कौन cells इनी को ले करके active हैं इसके अलावा activity उनकी नहीं है disturbance नहीं होती इनी light को ले करके disturbance होती है उनकी बढ़ी आवात है इतना समझ में आ गया है ना को नाम दिया गया radio waves उससे छोटी वालों को नाम दिया गया microwave यह microwave घरवाला microwave नहीं है मैं सन से आने वाली रेस की बात कर रहा हूं सन खाली रोश्णी नहीं फैकता सन खाली visible light इतनी सी है देखो जरासी इतनी सी light है सिरफ कितनी देखना जरा कितनी 400 nanometer से लेकर 700 सिरफ 300 nanometer की range में हमको आखे दिखा पाती है बस बाकी कुछ नहीं दिखता बाकी कुछ नहीं दिखता समझ गये तो एक बहुत बड़ी wavelength radio wave नाम दे दिया गया उससे कम वाली की properties कुछ अलग थी microwave नाम दे दिया गया उससे कम wavelength वाले को infrared दे दिया गया उससे कम वाले को UV rays, अल्ट्रा वरेड बोलते हैं उसको, उसके बाद alpha, beta, वगरा वगरा, उसके बाद x rays आती है, फिर gamma rays आती है, फिर cosmic rays आती है, यह मैंने हैं यहाँ पर note नहीं करवाई, आपको जितना है उतना काफी है, है ना, वैसे भी यह सब स्लेवस में नहीं है आपके, है ना, लेकिन हमको क्या दिखता है, हमको सिरफ इतना सा range दिखता है, इतना सा range दिखता है, ठेक है ना, और उसके अंदर भी रंग जो है, वो mix हो करके आते हैं, जितनी भी wavelengths है, वो सब mix हो करके आती हैं, तो जब यह सारे रंग mix हो करके आते हैं तब यह बनाते हैं white color, तब यह क्या बनात सारी विजिबल रेंज का ये मिक्शर है सारे विजिबल कलर्स का जो विजिबल स्पेक्ट्रम आपको जो दिख पा रहा है भगवान की किरपा से आपकी आँखों में वो शक्ति है कि आप इस लाइट को पकड़ पा रहे हो है ना तो आप ये कबूल करने को तयार क्यों नहीं ह सबका मिक्शर सफेद रंग है इन सबका मिक्शर जो है वो वाइट कलर है ठीक है ना तो वाइट कलर इस दा मिक्स्चर ओफ ऑल कलर्स ठीक है ना दिस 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 वाइट कलर इस मिक्शर ओफ ऑल दा विजिबल लाइट्स जितनी भी विजिबल लाइट आपको दिख रह वाइट रंग बनता है, सफेद रंग बनता है, बात समझ में आई ना, तो वाइट कलर is the mixture of all seven colors, इतनी simple सी बात है, ठीक बात है, समझ मागी बात, तो सन से सारी रंग निकल रहे हैं, ठीक है ना, सन से सारे रंग निकल रहे हैं, है ना, तो सन जो है, असल में वो क्या रंग छो वाइट को दिखते हैं, वो भी पिले पिले दिखें न भाई, अगर सूरज एक आग का गोला है, तो बाकी तारे भी तो आग के गोले होने चाहिए फिर, असल में वो आग का गोला नहीं है, वहाँ कोई आग नहीं लगी है, वहाँ कोई ऐसा fuel नहीं है, जो वहाँ पर yellow color दि पर जिससे कहाट डिखे तो सूरज जो है वो रणग यलो नहीं है यह लो दिखता है ए्मोसफेरिक रिफ्राक्षण की वज़ा से एक मॉसमेर के अंदर छो सकेट्रिंग होती है उसकी वज़ा से पीला रंग दिखता हूसका इसलिए धूप अपने को पीली दिखती है, धूप पीली नहीं होती, धूप इस नोट पीली, धूप इस वाइट, धूप इस वाइट, अगर यकीन नहीं होता, तो मैंने आपको कहीं बार बोला है, फिर से बोल रहा हूं यह वाली वाद, कि आप एक फोटो सर्च करो, अभी इस लेक्चर को चोड़ करके आप जाओ और सर्च करो, आप जाओ और एक टाब और खोलो, क्रॉम के अंदर और नहा पर लिखो, फोटो अफ उफ सन फ्रॉम मून सर्फेस, आपको दिगी चलएगा कि वो वाइट है, आपको पता चलएगा कि वो सफेद चमकता हुआ तारह है, सन एक सफेद चमकता हुआ तारा है वो कोई पीली धूप फैकता हुआ प्राणी नहीं है कोई कि जो पीले रंकी light फैकरा है क्योंकि उस पर आग जली आग नहीं जली उस पर radiation फैकरा है वो ठीक है ना वो EM waves का spectrum फैकरा है पूरा ठीक है ना वो electromagnetic wave के radiation फैकरा है सब दिशाओं में कुछ दिख पा रहे हैं, यह सब कुछ सं से आ रहा है, कोई wave highly energetic है, कोई wave highly penetrable है, कोई wave की penetration बहुत कम है, लेकिन बहुत दूर तक जाती है, तो जिसके lambda जादा होते हैं, वो दूर तक जाती है, ठीक है नाad, जिसके lambda बड़े हैं, वो ही दूर तक जाएंगे, तो radio waves के lambda बड़ बढ़ेगी आप चचट कर लो। गामा रे की वाटे सबसे कम् सब्सक्रूत पिर ऊसके बाद यह ता इसका लाई है इसका लेंड़ा है उसके बाद निले रंग का लेंड़ा है जो है वो पुम है थेक सका बाद इस 여기에 सब्सक्राइब कर सकते क्या बिल्कुल कर सकते हैं कौन मना कर रहा है कि यह सारी चीज़ें आप सब्सक्राइब हो सकती है गामा रेस बताओं कहां से होती है कोबाल्ट 60 आइसोटोप से जिससे जोसे होता है चैसर डैनस जैनी को फोड्ड़ने के लिए उस ट्यूमर को जला मुत होती है है लुक्र होती है तो जैसी अंदर जाएंगी उसको उसको जला देंगी तो जैसी जलेगा जलने के लिए काम आता ये थोड़ी चंशेल उसको तो आटि फिचली बना सकते एक्सरे बनाते तो हैं कभी जाटती इसके उपर आज और दो अलग अलग तरीकों से सारी वेवस को जनुरेट कराया जाता है एसी यूवी रेस अल्ट्रा वहलेट्रेस आपके घर में हो सकता एक्वा गाड लगा हो एक्वाड में आज कर यूवी अब क्या विजिवल लाइट अब क्या विजिवल लाइट को एमिट कर रहे हैं तो सनकी नकलची मंदर है सारे के सारी यह सब को नकल कर रहे हैं जितनी यहाँ पर white light लगी हुई है मेरे उपपर है ना यहाँ studio light है है ना उसके इतना गोरा दिख रहे हैं अधर में इतना गोरा नहीं हूँ बहुत ज्यादा वह हूं है ठीक है ना यह तो दिख रहूं है ऐसे गोरा इसकी वाज़े असल मैं नहीं हूं ठीक है ना तो अब आत जो होते है चोर अलाम जिसको वोलते है चोर घंटी तो तो चोर घंटी भी क्या है तो एच सो कैसी रेडियो वेड chodzi क belum ठीक है ना रेडियो वह हमारे फोणों दीकरते है रेडियो करते हैं किसी एक किसी एक फ्रिक्वेंसी पर है ना किसी एक वेवलेंद पर उससे रेडियो निकलती है सेटलाइट सिस्टम रेडियो जलता है जी पीएस रेडियो से चलता है वाइफाई रेडियो से चलता है ब्लूटूथ रेडियो से चलता है आपका जो रेडियो है है ना जिसको आप stereo सुनते हो वो भी रेडियो चलता है फोन से चलते हैं टेलीविजन भी से चलता है निउस विप्राटकास्स से होती है समझगे ना बात को टेकलोजिकल आइटम आज क्या जितनी भी आई है सब रेडियो वे उसको यूज करते हैं तो क्या इनको आड़ बिचली प्डियूस नहीं किया जा सकता है ठीक है ना तो यह संसे जो आ रहे हैं वो नाचुरल है अधर वाइस आप इसको क्रियेट भी कर सकते हो ठीक है तो आई वो पापको इस सारी बाते समझ में आ गई होंगी है ना कि एलेक्ट्रो-मगेटिक स्पेक्ट्रम क्या है तो तो एक्ट्रम स्पेक्ट्रम क्या होता है? जिसमें sun से आने वाला सारा radiation है ठीक है ना? उसको arrange कर दिया गया wavelength के हिसाब से और frequency के हिसाब से जिस तरफ frequency ज़ादा होगी वो उल्टा है है ना? आप जानते हो V is equal to lambda नहीं होता है V is equal to lambda नहीं होता है तो जिसका lambda बड़ा होगा V कम होगा क्योंकि light की speed तो उतनी रहनी है यह speed है तो light की speed तो उतनी रहनी जिसके lambda बड़े होगे उनकी frequency कम होगी तो wavelength इस तरफ जादा है और frequency उस तरफ जादा है frequency इस तरफ जादा है ठीक है? बात समझगे लगता है आगे बढ़ते हैं तो अब क्या हो रहा है? हम यह बात कर रहे थे कि visible region जो है बिटा जो visible region है उसके अंदर सफेद रंग जो होता है जो white color होता है वो ही फैका जाता है और उसमें से कुछ particle हमको कभी दिखते हैं कुछ कभी scatter होता है तो आपको इस सातों रंग अलग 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 दिखते हैं इन सब की wavelength अलग अलग है हर रंग की अपनी corresponding अलग wavelength है अगर आप mixture बना रहे हो अगर आप रंगों का mixture बना रहे हो तो दो अलग अलग wavelength को mix कर रहे हो उसमें क्या? बच्चे बोलता है pink color की कौन सी wavelength होगी? सर हमें बताओ ना pink color की कौन सी होगी? तो pink color के लिए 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 दो रंग मिक्स कर दिए होँगे तो तेरा pink color बन गया है ना और भी रंग मिक्स करके बनाए जा सकते हैं तो बच्चे बहां मिक्स हो गई है यहां डालेंगे वाइलेट यहां इंडिगो यहां ब्लू यहां ग्रीन यहां एलो यहां ओरेंज यहां रेड विब ग्योर विब ग्योर साथ रंग करेंगे और इस चकरी को जोर से जैसे चकरी गुमेगी ना सारे के सारे रंग क्या हो जाएगा मिक्स हो जाएगे और आपको रंग दिखेगा वाइट ठीक है ना मैं लेके नहीं मैं अई-शन आपको दिखा रहो हैं यहां पर आप खुद सर्च करना यूट्यूब पर ठीक है निव टन इसको जोर ते गूहांगा चकरी को जितने भी रंग होते हैं वाइल इंडिगो ब्लू ग्रीन यलो और जाएंगे और घूम करके सिंगल निकलेगा वाइट सा कलर होता है वाइट टाइप सा कलर दिखेगा जैसे बिजली चमक ती उस तरी के चमक दिखेगी आपको वाइट कलर कि बड़ सिंदर लगता है तो इससे भी प्रूव होता है ऺई सात रंग जो है वो मिलकर Г walking बनाते हैं ठीके बात ही-स अागे बढ़ते हैं एक बार इसको पढ़ लो कि radio whales काहन से निकलते है Okay, microwaves are widely used in point to point communication छोटे communication के लिए use होती है microwave cooking करने के लिए food की, खाना पकाने के लिए अगर आपको खाना पकाना है तो आपको उस चावल के दाने के अंदर अगर वो आपको चावल पकाना है तो आपको चावल के दाने में पानी चाहिए होता है अगर सूखा चावल होगा तो नहीं पकेगा गीला चावल चाहिए आपको चावल को पानी में उबाल के रख दो microwave के अंदर on कर दो ठीक है ना? तो microwave जो है वो चावल को नहीं छुएगी चावल कुछ नहीं कहेगी ही चावल में पढ़े पानी को जाकर के attack करेगी ठीक है ना? उसको energy देदेगी वो burn हो जाएगए वो burn हो जाएगा तो उसकी burning से उसकी steam से चावल पक जाता है इस तरीके से working होती है समझके न इस तरीके से working होती है microwave की तो food cook करने के लिए microwave oven में microwave use होती है, infrared electrical heater के अंदर बिल्कुल सही बात है, short range communication like remote controls, है ना छोटे छोटे जो होते है, optical fiber भी ठीक है, visible क्या होती है, our eyes direct visible light, जो आखों से दिखती है, वो visible light है, ultraviolet, sun से निकलती है, आप जानते हो, जो कि हमारी skin को tan करती है, जो हमारा रंग काला कर करती है, है ना घूम घूम के skin जो काली होती है, that is because of ultraviolet, है ना, burn भी हो जाता है, cancer भी आता, skin का वो भी ultraviolet की वाज़े से, x-ray क्या काम करता है, इमेजिंग करता है, x-ray imaging होती है, airport security system जो होता है, जिसके अंदर आप समान रखते हो, और समान पार करता हो जाता है, है ना, औ और फिर आप उसमें देख पाते हो, क्या समान है इसमें, है ना, वो भी x-ray की वजा से है, वो भी due to x-ray, वहाँ पर भी x-ray use होती है, गामा रे कहा है, गामा रे imaging करता है, inside your body, और में जो मैंने आपको बता है, radio therapy, जो cancer के अंदर treatment होता है, वो भी है, वो भी है गामा के एक तरफ लेते हैं, white light, ठीक है, उस white light को prism के एक end पे मारा जाता है, है ना, उस white light को prism के एक end पे मारा जाएगा, ओके, और वो बटेगी, वो बटेगी, है ना, अच्छा, एक बाद बताओ, एक बाद बताओ, अगर यह prism ना होता, तो यह light ऐसे निकल जाती ना, सीधी, भोलो जी सही बात है पिन अगर यह सम ना होता तो यह लाइट क्यों रही है यह 수िटें क्यों हूँ हो रही है है यह वाइस splitting occurs तूट क्यों रही है? सीधी सीधी निकल जाना भाई है न? why splitting occurs splitting होती है? तो मैं आपको इस splitting का reason बदाता हूँ अब यह splitting क्यों होती है? इसके पीछे का क्लारन बदाता हूँ आपको बड़ा ही important बात है सिनना इसको ध्यान से देखो मुझे बार बताओ मुझे बार बताओ एक लेम्डा आ रहा था के multiple lambda आ रहे थे बोलो जी एक लेम्डा आ रहा था के multiple lambda यानि एक से अधिक lambda आ रहे थे तो इस cancer अभी यह 7 lambda आ रहे थे है ना, समझना इस चीज़ को, बेटा, आपको ध्यान होगा, हमने स्नेल्ज लो पड़ा था, और स्नेल्ज लो क्या कहता है, स्नेल्ज लो कहता है, स्नेल्ज लो कहता है, स्नेल्ज लो क्याता है, स्नेल्ज लो क्याता है, स्नेल्ज लो क्याता है, स्नेल्ज लो क्याता है, स्नेल् पर के लिए पहला आप एसे लिए बदलो सब्सक्राइब नहीं रहेगा वो कुछ नया बन जाएगा कोई नहीं वैलिव आजाएगा उसकी जगह पर है की नहीं यहीं बात ठीक है नहीं यह जो सब्सक्राइब कॉंसेंट के लिए फ़ह आप पेर ओफ मीडिया ना बदलो आप से एर से ग्लास ड्रस पोस्तपारय खुरहिए और रायस हर बार एयर से ग्लास ही गई है लईट तो हावए गिलगोल सही बात है पेर और घुर नई बेकर लेंड़े दो सात रर्भ या जमने तो के पाइंगतों भी क्या होंगे, 7 अलग अलग होंगे, एक ही आई पर multiple r मिलेंगे, जोगी sin i by sin r constant कब तक, जब तक lambda constant है तब तक, और अगर तुने lambda को change कर दिया, अगर तुने lambda change, अगर तुने wavelength change कर दी, है ना, तो क्या होगा, तो r भी क्या हो जाएगा, change हो जाएगा, है ना, ठीक है ना, sin i by sin r का ratio जो होता है, वो क्या होता रहता है, change होता रहता है, ठीक है, ठीक है जी, बात आगी समझ में, I hope आपको ये बात समझ में आई, है ना, तो अब एक और बात देखो जड़ा, एक और बात देखो जड़ा, तो भी या ठीक है, light सीधी नहीं निकल पाई, light सीधी नहीं निकल पाई, है ना, मुड़ गई, light सीधी नहीं निकल पाई, मुड़ गई, है ना, तो मुड़ी है, मुड़ी है, है ना, तो कौन ज्यादा मुड़ी है? बताओ? κौन सीलाइट ज्यादा मुड़ी है? जो ज्यादा मुड़ी है वो वाईलेट है वेटा यह देखो यह वाईलेट, यह इंडीगो, ब्लू, ग्रीन, उसके पाद रंग नहीं देखेगा तुमको तुह डाक कर देताओ है न, येलो, ओरे रे है वो वाली लाइट है वाइलेट जो सबसे ज़्यादा भटकी है वो कौन सी है वो वाइलेट है है ना और जो सबसे कम भटकी है जो सबसे कम भटकी है वो कौन सी है वो रेड है आप चेक कर लो इस लाइन को छोड़के इस लाइन को छोड़के जो सबसे ज़्यादा डेव isiert u is line से वह कौन सी हुई है पटाया मैने अभी अभी आपको यह यह वी बताया मैने आपको यह देखो रे Zachary wavelength लिखी है 700 nanometer red की wavelength लिखिया वो लिखिया 700 nanometer और violet की जो wavelength लिखिया वो लिखिया 400 nanometer यानि ज़्यादा किसकी है ज़्यादा red की है red का जो lambda है वो ज़्यादा है और violet का जो lambda है वो कम है है के नहीं वई यही बात है न वई यही बात है न वई तो इसलिए red का lambda है जादा और violet का lambda है कम violet का lambda जो है वो कम है red का lambda जादा है violet का lambda कम है इसलिए इसका भटकन जो होता है जो deviation का एंगल होता वो उल्टा होता है आप देखो यहां से यहां कम भटकी है वो red है जो कम भटकी है वो red है और जो जादा भटकी है वो कौन सी है वो violet है सही बात है कि नहीं तो violet जो है उसकी deviation जादा है और red की जो deviation है वो कम है यह opposite होता है वेटा ठीक है न? lambda lambda में और angle of deviation में inversely proportional है जो relation है ठीक है न? तो इसलिए red color का lambda जादा तो उसका deviation कम और violet का lambda कम तो उसका deviation जादा यह बात ध्यान रखना आप यह बात आप ध्यान रखना ठीक है न? ओके तो इसलिए क्या होता है इसलिए splitting होती है इसलिए light साथ रंगों में बठती है ठीक है और जब भी आप इसको draw करोगे जब भी आप इसको draw करोगे आपने एक बार यहां मोडनी है उसके बाद दुबारा से मोडनी है नीचे की तरफ ठीक है न? दो बार light को मोडना है दो बार light को मोडना ऐस जा रहे थी एक बार ऐसे और फिर एक बार ऐसे दो बार light को मोडना है इस बात का ध्यान रखना ठीक है न? एक बार पढ़ लेते हैं इसकी definition क्या है? The phenomenon of splitting of white light into its seven consonant colors when it passes through a glass prism is called the dispersion of white light. क्या मतलब वो इस बात का? इसका मतलब यह हुआ कि जब एक white light को prism पे डाला जाता है, जब एक white light को prism पे डाला जाता है, तो वो साथ रंगों में बठती है, तो वो साथ रंगों में बठती है, है ना? और अपने साथ रंगों में बठने की इस प्रक्रिया का नाम dispersion होता है, ठीक है ना? तो dispersion की definition आये तो आपने क्या लिखनी है? splitting of white light into its seven consonant colors, इस इस बाता है, जिनसे मिलके वो बनी है, जिनसे मिलके वो बनी है, है ना? तो फिर से सुन लो, the splitting of white light into its seven consonant colors, ठीक है ना? while passing through a glass prism is called dispersion of light, ठीक है न? तो I hope यहां तक आपको बाते समझ में आ गई है, है ना? और क्यू splitting होती है, मैंने आपको बता दिया, स्नेल्स लॉस के पीछे कारण है, अगर lambda अलग-अलग होंगे, है ना? अगर wavelengths अलग-अलग होंगी, साथ अलग-अलग lambda है भाई, तो साथ अलग-अलग wavelength है, साथ अलग-अलग wavelength होगी, तो सबके मुड़ने का angle भी क्या होंगे, अलग-अलग होंगे, तो सबका angle of refraction change हो जाता है, साथ अलग-अलग wavelength अने की बज़ा से, तो ये बाते थी यहाँ पर, दूसरी बात क्या थी, कि भटकती red सबसे कम है, क्योंकि उसका lambda जादा होता है, lambda r is more, है ना, और lambda v is less, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, violet का lambda कम है, तो भटकेगी जादा, जिसका lambda जादा होगा, वो कम भटकेगी, ठीक है ना, बात clear हो गई लगता है, ठीक है, हाँ जी, तो band of seven करण उसको spectrum कहते है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये साथ रंगों में बटती है, ठीक बात है, विबग्योर कह सकते है, उसको आप याद रख सकते हो, विबग्योर के नाम से, विबग्योर, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, red, की विलन सबसे ज़्यादा, यहाँ से यहाँ चल रहे है, lambda बढ़ रहे है, यहाँ से यहाँ चलेंगे, lambda घटेंगे, है ना, और frequency बढ़ेगी, यहा यहाँ, lambda बढ़ेंगे, इधर lambda बढ़ेंगे, इधर new बढ़ेंगे, ध्यान रखना भाई, ठीक है जी, next topic जो आता है, वो आता है, recombination, है ना, recombination के बाद हम लोग ब्रेक देंगे आपको, जाधा नहीं, 10 मिनिट का देंगे, इससाधा नहीं, बहुत है, 10 मिनिट का बहुत ह है, देखो है, क्या करते है, क्या करते है, क्या करते है, क्या वाइट लाइट ली जाती है, ध्यान से सुनना, वाइट लाइट ली जाएगी, और उसे एक एज़ पे डाला जाएगा, डाल दिया, है ना, एक एज़ पे डाल दिया, प्रिजम के एक एज़ पे डाल दिया, अलेते है कोई नीग हुआ है मैं बडगा ना है न है ना ये वाइए कर रह तो वाइच वाली है अगर ये बाटकि ये अब अधर शिलिचरलेंग सब abonn Rapture अवाट सबसे कमाये और तो वॉयलेंट में आया division जाधा motivate और निकलेगी है करने अब है आपके बाहर निकलेगी है कि नो है सब्सक्राइब ने एक बार मोड़ कि ऑर पीछे बनाते हैं सब्सक्राइब हॉ साथ और पीछे बनाते हैं, यहां वाइलेट आई, ठीक है, और यहां रेड आई, यहां रेड आई, है ना, अब आपको वाइलेट है, तो और ज्यादा बटकेगी वो, ऐसे बटकी, नीचे की तरफ निकली वो, ठीक है, रेड थोड़ा सा कम बटकेगी, तो ठीक है वाई, थोड़ भी फैली होई है. Dispersed है ये अब TBлаг अब क्या होगा? अब ये मिलेंगी. अब ये मिलेंगी. तो बच्चा पूसता सार मिल क्यों गई है? है ना? बच्चे का सवाल होता है कि ये मिल क्यों गई? ये Recombine क्यों कर गई? बेटा जी आप समझो तो इस बात को जिस तरीके का dispersion था जिस तरीके की geometry ने इसको तोड़ा था वही reverse geometry लगके इसको जोड़ देगी है ना जिस तरह के angles तोड़ते हुए splitting करते हुए आये थे उससे उल्टे एंगल जाए वो कैसे आएंगे symmetrically कैसे आएंगे उल्टे आएंगे उसके था पिर से गरी वह जोड़ जाएगी तो जुड़ करके जुड़ करके एसे है instructed का और और रेड़ भी है ना रेड़ भी ऐसे इस तरीके से जुड़ जाएगी तो बाकी सर रंग भी जोंगे वो इनके बीच में ही होंगे अब यह दुवारा जुड़ जाएगी वाइट लाइट आई साथ रंगों में बटी आगे निकली फिर उल्टा प्रिसम रख दिया तो सा ली थी साथ रंगों में बटी और री कम्माइन हो गई यह नासा कण भी Say आप इसको roughly भी बना सकते हो, कोई ऐसी बात नहीं है, बस आप इसका ध्यान रखना कि किस तरीके से आपने prism को रखना है, एक को सीधा और एक को inverted, दो prism रखने हैं ऐसे, उपर नीचे, एक को उपर की तरफ, एक को नीचे की तरफ, ऐसे रखने हैं आपने दो prism, light डलेगी, स ब्रेक का मतलब होता है, तोड़ना, है न, तो तोड़ देते हैं तुमको, 10 मिनिट तक के लिए, छुट्टी, 10 मिनिट की छुट्टी, उसके बाद आ जाना, खाना वाना खालो, खाना पीना कलो भाई, मिलते हैं फिर, क्या बाद है, एक हैं, इस बाद बीकित का बालो, व interviewed शुटी, घएlaईंढेब ए कई जाना वाना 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 मुट्टीel, आ जाना एक भाना वाना या झालो, भाना वाना है, ये दुमको, जुमको, टुमको, डिसरी को, 9 मिनित तका सरिला'sटी, लाना वुब्सका ऑमको, झाल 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 तो झाल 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 तो तो यह झाल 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 तो झाल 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 तो यह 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 है यह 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 है यह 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 है यह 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 यह